चलिए अब दो सेक्शन साथ में पढ़ेंगे, सेक्शन 132, सेक्शन 153 ए। पहले एक बेसिक आइडिया ले लेंगे, फिर इन सेक्शन में जो दूसरी बातें बताई गई है वो सब पढ़ेंगे। सर्च एंड सीजर यानी एक ऐसा लेवल जो सर्वे के भी ऊपर आता है। मतलब आप समझिए कि एक ऐसा असेसी जो एकदम प्लान्ड वे में टैक्स की चोरी कर रहा है, एकदम प्लान्ड वे में, दो तरह की बुक्स ऑफ अकाउंट रखता है, एक पक्के की, एक कच्चे की, ब्लैक मनी की। पक्के की बुक्स ऑफ अकाउंट से रिटर्न फाइल करता है, सब कुछ करता है। कच्चे की बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहीं डिस्क्लोज नहीं करता। असेसिंग ऑफिसर को डाउट है कि ये जो इनकम डिस्क्लोज कर रहा है ना, ये पूरी इनकम डिस्क्लोज नहीं कर रहा, ये करेक्ट इनकम डिस्क्लोज नहीं कर रहा। समझ में आ रहा है? डाउट है उसके मन में। वो क्या करेगा सोचिए, देखिए दो तीन केसेस है। एक, आपने रिटर्न फाइल किया, आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स लाया, बुक्स ऑफ अकाउंट से आप सेटिस्फाइड नहीं है, उसने रिटर्न ही फाइल नहीं किया, आपने उसे रिटर्न फाइल करने बोला, उसके बाद भी उसने फाइल नहीं किया, आपने उससे बुक्स ऑफ अकाउंट्स कॉल की, उसने बुक्स ऑफ अकाउंट्स का कोई रिप्लाई नहीं किया। 142.1.1, 142.1.2 non compliance, best judgement assessment करना चाहते हो, स्पेशल ऑडिटर को भेजा, स्पेशल ऑडिटर वहां कुछ ऑडिट ही नहीं कर पा रहा है, या उसने जो ऑडिट किया आपको उसके ऊपर भी डाउट है कि यार ये डाउट बरा, ये बराबर नहीं हुआ, उसने उस ऑडिटर को भी पैसे खिला के काम खत्म करा दिया होगा। एकदम एक्सट्रीम केस देखिए कि प्लान्ड वे में पूरी की पूरी चोरी हो रही है और सर्वे से कुछ नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? आप सर्वे करने गए, आप सर्वे करने गए, सर्वे के दौरान आपने उसको बोला भैया तूने बहुत सारे घपले करके रखे हैं, बहुत सारे लफड़े करके रखे हैं, सब दिख रहा है वहां पे, सब रिकॉर्ड किया, उसको बोला साइन कर, साइन कर कि तू ये सारे के सारे लफड़े कर रहा है, उसने साइन भी कर दिया। आप गए, आपने उसको नोटिस इशू किया कि एक बार पूरा का पूरा सर्च वगैरह सब कुछ सर्वे हो गया, उसके बाद में आपने उसको नोटिस इशू किया कि हम तेरे ऊपर assessment करना चाहते हैं, हम तेरा assessment करना चाहते हैं। नोटिस लेके गया, तब तक कि तो फॉरेन निकल चुका था, सारे एसेट्स लेके भाग गया, फरार। चोरी बहुत बड़े लेवल की है, छोटे लेवल की चोरी नहीं है। आप सोचो हम बड़े चोरों को पकड़ रहे हैं, छोटे चोरों को नहीं पकड़ रहे। यानी ऐसा चोर है कि अगर हमने पकड़ लिया ना कि ये चोरी कर रहा है, ये भाग जाएगा। ये लेवल पे लोगों को हमें सर्च करना है। तो यहाँ सर्वे के ऊपर पावर्स दिए गए हैं, सीजर के पावर्स दिए गए हैं। या कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन कि कोई कैश का ट्रांजैक्शन होने वाला है, सोना इधर से उधर होने वाला है, ज्वेलरी इधर से उधर होने वाली है, कुछ तो एक बहुत ही खुफिया मिशन ट्रांजैक्शन हो रहा है जिसमें एक वैल्यूएबल आर्टिकल इधर से उधर होगा और वो वैल्यूएबल आर्टिकल व्हाइट में बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्डेड नहीं है, नॉन रिकॉर्डेड एसेट है, हमें उसे पकड़ना है। तो हम क्या करेंगे, हम सर्च करेंगे और इमीडिएटली उस एसेट को सीज कर देंगे। पॉइंट समझ रहे हैं? हम ऐसे केसेस को यहां पे समझने की कोशिश कर रहे हैं। That is what search and seizure is all about. ये हमें सेक्शन 132 के अंदर पढ़ना है। तो where we need power more than survey, more than survey. Survey में क्या दिक्कत है? एक दिक्कत, आपसे बिजनेस आवर्स में घुस सकते हो, सनराइज सनसेट के बीच में ही जा सकते हो, बराबर है। हमें इसके ऊपर आना है। हम बुक्स ऑफ अकाउंट सीज कर सकते हैं, कोई वैल्यूएबल आर्टिकल्स वगैरह सीज नहीं कर सकते। हमें इसके ऊपर आना है, हमें कुछ भी सीज करने का पावर दीजिए। हम बिजनेस प्रेमाइस में जो चाहिए, बिजनेस प्रेमाइस, चैरिटेबल प्रेमाइस में सर्च कर सकते हैं।
थोड़ा बहुत कभी-कभी हम लोग घर वगैरह के अंदर में भी सर्च कर सकते हैं। हमें यहाँ जो पावर्स है वहां लोगों को हम बोलते हैं कि भैया कोऑपरेट की करने कीजिए हमारे साथ, वहां पे बैठे हुए एम्प्लॉइज वगैरह के कोऑपरेट करने के पावर्स लेते हैं। पर ऐसे पावर्स नहीं है कि तुमने ताला नहीं खोला तो हम ताला तोड़ देंगे। वहां क्या होगा, ताला नहीं खोला मैं तेरे ऊपर हजार रुपए की पेनल्टी लगा दूंगा, ऐसा बोलता है ना। ताला तोड़ने की पेनल्टी दो, आ, के पावर दो कि तू नहीं मदद कर रहा मैं ताला तोड़ दूंगा, मैं ताला तोड़ के अंदर घुसूंगा, ऐसे पावर्स चाहिए। तो ऐसे पावर्स पूरे के पूरे दिए गए Section 132 में। क्लियर है यहाँ तक क्या? 132 के साथ में हम इसका assessment का सेक्शन पढ़ लेंगे, साथ साथ में 153 ए दो चैप्टर्स में आप लोगों को साथ साथ में पढ़ाने वाला हूं। चलिए, सर्च एंड सीजर कौन सी अथॉरिटी के पास पावर होना चाहिए? सबसे पहली बात, ये एक बहुत ही खुफिया में में होना चाहिए, बहुत ही खुफिया में में। आप सोचिए, देखो आपके असेसिंग ऑफिसर, आपके बहुत अच्छे टर्म्स है असेसिंग ऑफिसर के साथ, अज्यूम आप चोरी कर रहे हो, आप चोरी कर रहे हो, असेसिंग ऑफिसर के साथ आपके बहुत अच्छे टर्म्स है। असेसिंग ऑफिसर डिसाइड करता है कि आपके यहाँ रेड मारने वाला है, बोलो आपको बताएगा कि नहीं बताएगा? बताएगा, बताएगा ही बताएगा। तो ये रेड मारने का फायदा क्या? कोई फायदा नहीं होगा। तो ये बहुत खुफिया मिशन होता है, ये कौन डिसाइड करता है? मैंने आपको पहले बोला था डायरेक्टर्स लेवल की टीम ये सब चीजें डिसाइड करती है, पावर भी मोस्टली उन्हीं के पास होते हैं। तो सबसे पहली बात, अथॉरिटीज जो कि एम्पावर्ड है, principal director general, director general, principal director director, principal chief commissioner, chief commissioner, commissioner और, और प्रिंसिपल कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर और any such joint director, joint commissioner as may be empowered by board, या ऐसे लोग जिन लोगों को बोर्ड ने एम्पावर किया है। मोस्टली तो जो पावर्स है वो कमिश्नर, चीफ कमिश्नर वगैरह के ऊपर के लेवल के पास है। ये लोग डिसाइड करते हैं कि क्या करना है, कब सर्च एंड सीजर वगैरह की अथॉरिटी देना है। कभी-कभी सपोज कीजिए कि एकदम इमरजेंसी है, मैंने आपको बोला कि यार अब तो रेड मारना ही पड़ेगा, रेड नहीं मारा तो जो इन्फॉर्मेशन मिली है ना वो इन्फॉर्मेशन यूजलेस हो जाएगी। कैश ट्रांजैक्ट होने वाली है, एक शिप से ट्रांजैक्ट होने वाली है, एक प्लेन से ट्रांजैक्ट होने वाली है, एक बंदा आ रहा है उसके पास प्लेन में क्या, उसके सूटकेस के अंदर इतनी कैश पड़ी है, खुफिया इंफॉर्मेशन आई हुई है, बराबर है। अब अगर हम परमिशन लेने गए, परमिशन वगैरह को बहुत टाइम लग जाएगा, या फिर जो चीफ कमिश्नर है, कमिश्नर है, they are busy somewhere, they are not available. तो पावर्स थोड़े से छोटे के लेवल के, नीचे के लेवल को भी दिए गए, joint directors, joint commissioners, additional commissioners, additional directors. Clear है यहाँ तक है? As empowered by the board. The principal director general, director general, principal director, director, principal chief commissioner, chief commissioner, principal commissioner, commissioner may authorize any joint director, joint commissioner, additional director, commissioner वगैरह जो भी कुछ लोग हैं, और इनकम टैक्स ऑफिसर, किसी को भी ये लोग एम्पावर कर सकते हैं। यहाँ पे एम्पावर करने की बात की गई है, मे ऑथोराइज, ये लोग ऑथोराइज कर सकते हैं कि भैया तुम लोग भी रेड मार सकते हो। क्लियर है?
यानी पहले इन्होंने डिसाइड कर लिया और इन लोगों को अथॉरिटी दे दी कि भैया तुम रेड कंडक्ट करो। पर ये सारी की सारी बातें आप ध्यान में रखिए, ये सब बहुत बाद में डिस्क्लोज होता है कि ऐसी कोई रेड करना है, ये बहुत बाद में डिस्क्लोज होता है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक क्या? आ, मैं आप लोगों को आगे जाके बताऊंगा 292 डी वगैरह के अंदर में कि कौन लोग रेड के अंदर ऑथोराइज पर्सन कौन होता है। They are not considered to be the assessing officers. Additional director, additional commissioner, joint director, joint commissioner can authorize additional director, deputy director, assistant commissioner, deputy director और इनकम टैक्स ऑफिसर में अगर उनको ऑथोराइज करना है तो ऑथोराइज कर सकते हैं कि भैया तुम रेड करो। पर ये सब बातें ध्यान रखो, ये जो नीचे के लेवल है ना, जॉइंट डायरेक्टर्स, एडिशनल डायरेक्टर्स वगैरह नीचे के लेवल, जब उनको एम्पावर किया गया जाओ रेड मार के आओ, ऐसा नहीं है कि इनको एक दिन दो दिन पहले से बता देते हैं। 10 बजे रेड मारना है, 9 बजे इन लोगों को बुलाया जाएगा, इन लोगों के सारे के सारे मोबाइल वगैरह सब कुछ ले लिए जाएंगे, फिर इनको इन्फॉर्म किया जाएगा तुम्हारे यहाँ रेड होने वाली है, यहाँ रेड मारना, तुम्हारे यहाँ नहीं, सॉरी, यहाँ रेड होने वाली है। क्लियर है यहाँ तक के? तो कौन-कौन रेड मार सकता है, रेड डिसाइड कौन करता है, और फिर उसके बाद में रेड मारने के पावर्स किस किस को है, वो सारी की सारी बातें हम लोग यहाँ तक के दे रहे हैं। क्लियर है यहाँ तक के? 132 1 income tax authorities listed above are empowered to authorize other income tax authorities to conduct search and seizure. Authorization empowerment are given to Principal Director General, Director General, Principal Chief Commissioner, Chief Commissioner, Principal Director, Director, Principal Commissioner, Commissioner, such additional directors, additional commissioners वगैरह as empowered by CBDT to do so. वही जो हम लोगों ने ऊपर पूरा का पूरा देखा। आपको अगर किसी के यहाँ पे रेड मारनी है तो सबसे पहले तो एक रीजन होना चाहिए कि क्यों रेड मारनी है। आपको बहुत सारे पावर्स दिए गए, आपको हमने पावर दिया है कि आप 142 1 में बुक्स बुलाइए, 143 2 के अंदर नोटिस दीजिए, 143 3 में assessment कीजिए, 147 में assessment कीजिए, 148 का नोटिस दीजिए, 141 के अंदर, 131 के अंदर में आप समन नोटिस इशू कीजिए। आपको हमने इतने सारे पावर्स तो देके रखे हैं, फिर भी आपको सर्वे तक का पावर दिया है, आपको रेड क्यों मारना है? तो there should be a reason to believe कि हमारे पास रीजन है कि अगर हमने उसको समन दिया, हमने उसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स बुलाई, वो अपनी बुक्स वगैरह लेके नहीं आया, हमने तो समन दिया वो नहीं लेके आया, बुक्स ऑफ अकाउंट मांगी नहीं लेके आया, या फिर हम दे तो रहे हैं समन पर वो लेके कुछ नहीं आने वाला है, वो रिप्लाई नहीं करेगा। Person to whom the summon और notice might be issued, been और माइट बी इशूड, इशू कर दिया वो रिप्लाई नहीं करेगा, वो पहले दिन बोल रहा है सर मैं इशू तो कर रहा हूं पर इसका रिप्लाई नहीं आने वाला, आप देख लो। माइट बी इशूड, मैं इशू भी कर दूंगा तो कोई फायदा नहीं है, वो रिप्लाई करने ही नहीं वाला है। There is a reason to believe, यानी पहले भी पास्ट में डिफॉल्ट्स कर चुका है, ऐसी कुछ तो कहानी होगी, या फिर जो रेड के अंदर जो मिलने वाली आइटम है ना वही इतनी ज्यादा क्रूशियल है कि हमको पता है हमने अगर नोटिस भी इशू कर दिया ना तो उस आइटम को हाइड कर देगा, ऐसी हो जाएगी। The person who is in possession of valuable articles or things including money, bullion, jewelry, etc.
is in possession of any such asset. तो ये मैंने अभी आप लोगों को जो पॉइंट बताया, सो देयर आर थ्री पॉइंट्स जो हम रीजन टू बिलीव बोलते हैं। क्या ये रीजन टू बिलीव सामने वाले को डिस्क्लोज करना है? नहीं, नहीं करना है, असेसी को नहीं बताएगा। हाँ, पूरा का पूरा assessment वगैरह हो गया उसके बाद में बताना है तो बता देगा, नहीं बताएगा वो अपना रीजन टू बिलीव डिस्क्लोज ही नहीं करेगा। क्या होगा, रीजन टू बिलीव डिस्क्लोज करोगे आप कोर्ट में जाओगे, रिट पिटीशन फाइल करोगे, इनवैलिड डिक्लेयर कर दोगे इन सब चीजों को, तो उन्होंने बोला रीजन टू बिलीव डिस्क्लोज ही मत करो। दूसरा रीजन रीजन टू बिलीव बताने का, हम रीजन टू बिलीव किसी को भी बता दें और उसने जाके सामने वाले को बता दिया तो देखिए इनकम टैक्स के अंदर में रेड एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिनेरियो है, बहुत लास्ट रिसोर्ट आप बोलोगे कि आपने रेड मारा किसी के यहाँ, लास्ट रिसोर्ट, और वो भी एकदम क्रूशियल इंफॉर्मेशन लेने के लिए। अगर लीक हो गई ना कि किसी के यहाँ रेड मारने वाली है, वो सब कुछ हाइड कर देगा, आपकी पूरी मेहनत खत्म। तो रीजन टू बिलीव किसी को भी डिस्क्लोज किया, उसका क्या भरोसा जिसको डिस्क्लोज किया कि वो बता देगा। तो एक बंदा होता है जो बोलता है नहीं यार रेड मारनी है, उसका इंटेंशन रेड मारने का है। जो बोल रहा है रेड मारना है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं कि प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल ने डिसाइड किया कि एक फलाना बंदे के यहाँ पे रेड मारनी चाहिए, क्या वो उस बंदे को जाके बता देगा मैं तेरे यहाँ रेड मारने वाला हूं? तो रेड मारेगा ही क्यों? पर उसको एक डाउट है, मैं किसी को भी अगर ये बात बताऊंगा कि ये रेड मेरे को मारना चाहिए और क्यों मारना चाहिए, वो उसे जाके बता देगा। तो आपको रीजन टू बिलीव किसी को डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है। क्लियर है यहाँ तक क्या? हाँ, पर रीजन टू बिलीव को रिकॉर्ड करना पड़ता है इनकम टैक्स फाइल्स के अंदर में। क्या अथॉरिटी दी गई? रेड मारी, रेड में आप क्या कर सकते हो? आपको जो मिले, money, bullions, valuable articles, books of accounts, सब सीज कर लीजिए, सब सीज कर लीजिए। अनलाइक सर्वे, अनलाइक सर्वे सब सीज कर लीजिए, ठीक है। Authorization can empower the authorised officer to enter any building. अच्छा, पावर में आपको क्या दिया? आप कोई भी बिल्डिंग में जाइए पर हर बिल्डिंग का वारंट लेके जाइए, कोई भी व्हीकल में जाइए पर हर व्हीकल का वारंट लेके जाइए जिसे आप सर्च करना चाहते हैं, वेसल के अंदर चले जाइए, वेसल का वारंट रहना चाहिए, एयरक्राफ्ट के अंदर में चले जाइए, where you have a reason to believe कि कुछ तो डाउट है यहाँ पे। वहाँ मिलने वाले books of account, documents, articles, money, jewellery, valuable article, जो भी कुछ आपको लगता है सब सीज कर लीजिए। In case are found he may seize them, seize them. कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क्स लगाना है तो लगा दीजिए। Make a note of inventory, make a note of inventory thereof for the purpose कर लीजिए आप पूरा का पूरा आपका जो मार्किंग वार्किंग जो भी आपको जरूरी लगता है सब कुछ कर दीजिए। हाउएवर अगर ये स्टॉक इन ट्रेड है, अगर ये क्या है स्टॉक इन ट्रेड, ये हो गया एक्सेप्शन, ठीक है। अगर ये स्टॉक इन ट्रेड है तो फिर आप इसे हाथ नहीं लगाएँगे, आप अपने साथ नहीं लेके जाएँगे। स्टॉक में कोई भी वैल्यूएबल आर्टिकल और थिंग होगी वो नहीं लेके जाएँगे। ज्वेलर के यहाँ पे आपने रेड मारी, उसके यहाँ पे सोना चांदी जो भी कुछ मिला आप रेड मार के नहीं लेके जाएँगे, आप इसे सीज नहीं कर सकते। क्लियर है यहाँ तक के? स्टॉक इन ट्रेड छोड़ दीजिए, क्योंकि हम रेड मारने का हमारा मोटिव ये थोड़ी है कि उसका बिजनेस बंद कर देना है। आप स्टॉक उठा के लेके चल जाओगे, वो बिजनेस कैसे करेगा, वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। स्टॉक इन ट्रेड को आप सीज नहीं करेंगे, बाकी आप कुछ भी सीज कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक क्या? ठीक है, तो ये एक्सेप्शन हो गया इस रूल को। चलिए, वहां पे जो भी बंदा है, वो जो भी बंदा है उसके पास, जिसके पास भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह, आप उसको बोल सकते हो भैया बुक्स ऑफ अकाउंट प्रोवाइड कर। अकाउंटेंट है उसके पास बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, उसको बोलेंगे प्रोवाइड कर। एम्प्लॉई है कोई और, उसको बोलेंगे MD, CEO, CFO, proprietor, partner, जो भी नाम बोलो, जिसके पास भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है उसको बोलेंगे प्रोवाइड कीजिए। आप मतलब समझिए मैं क्यों स्ट्रेस कर रहा हूं, क्योंकि आज books of accounts physical form में नहीं होती है, कंप्यूटराइज फॉर्म में होती है। ईआरपी होगा, टैली होगा, इन सब चीजों में पड़ा होगा। हम उसको बोलेंगे दे डेटा, पासवर्ड लॉक्ड है तो पासवर्ड अनलॉक कर, अनलॉक करके दे, provide us all support so that we can access the data. Books of accounts, documents maintained in electronic records shall be required to afford the necessary facilities to the authorized person to inspect such books of accounts. ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या आता है वो सब कुछ यहाँ पे आपको बताया गया है। Discharge of duty, he can break open the locks if the keys are not available. But suppose कीजिए, सपोज कीजिए कि आपको पता चला, वहां से आपको पता चला कि जो सामान है, वैल्यूएबल आर्टिकल्स है, वो बैंक के किसी लॉकर में पड़ी है और असेसी बैंक के लॉकर की चाबी नहीं दे रहा है या बोलता है गुम गई, क्या हम जाके उस लॉकर को तोड़ सकते हैं? नहीं, ये बात ध्यान में रखिए, लॉकर नहीं तोड़ सकते। लॉकर की दो कीज होती है, लॉकर की एक की बैंक ओनर के पास होती है, एक बैंक मैनेजर के पास होती है, पर वो दोनों की से वो लॉक खुलता है, ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि डुप्लीकेट कीज होती है, डुप्लीकेट कीज नहीं होती। वो इन दोनों के प्रेजेंस में खुलता है। अब उसको अगर तोड़ना है ना, तो तोड़ने के लिए वहां पे सारे लोग चाहिए, सारे लोग यानी बैंक की हायर से हायर अथॉरिटी के लोग चाहिए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के बहुत सारे लोग चाहिए, असेसी भी वहां पे प्रेजेंट रहना चाहिए, तब जाके लॉकर को ब्रेक ओपन किया जाता है, नहीं तो लॉकर को ब्रेक ओपन नहीं किया जा सकता। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक है? खैर ये बहुत ही प्रैक्टिकल बात हो गई, यहाँ पे एज सच रिक्वायर्ड नहीं है। उनको बोला कि भैया तुम हर ताला तोड़ सकते हो, तुमको सारे के सारे पावर्स है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो आप सीज करके लेके जा रहे हो, सिर्फ बुक्स ऑफ अकाउंट्स बोल रहे हैं हम, सिर्फ बुक्स ऑफ अकाउंट बोल रहे हैं, जो आप सीज करके ले जा रहे हो आप उसे लौटाओगे थर्टी डेज के अंदर अंदर from the date the assessment is complete. आप 132 में जो भी कर रहे हो उसका assessment 153 ए में होता है, जो भी कुछ हम करेंगे उसका assessment, जैसे हम 147 में assessment कर रहे हैं, 143 3 में assessment कर रहे हैं, सर्च का assessment 153 ए में होगा। तो बोले जिस दिन ये assessment खत्म हो जाएगा उसके 30 दिन के अंदर अंदर आपको ये सारी की सारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स लौटाना पड़ेगा। 30 days from the date the assessment order under 153 A is passed, unless the reason for retaining the same is approved by Principal Chief Commissioner, Chief Commissioner, Commissioner, Principal Commissioner, Principal Director General, Director General वगैरह। Assessment के बाद आप बोलोगे सर बुक्स क्यों होल्ड करके रखना है, पेनल्टीज चार्ज करने के लिए मे बी, तो पेनल्टी वगैरह चार्ज करने के लिए उसने आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट 30 दिन से ज्यादा रिटेन करके रख ली, कर सकता है। परमिशन ले लो, परमिशन ले लो कमिश्नर या कमिश्नर के ऊपर के लोग, डायरेक्टर या डायरेक्टर के ऊपर के लोग, ठीक है। You can not exceed the period of 30 days after the assessment proceedings of the relevant year are over.
Person from whose custody any books of documents have been seized may make a copy. 132.8 आपको पावर देता है, आगे जाके हम वापस से देखेंगे कि आप इसके जेरोक्स वगैरह निकाल के रख सकते हैं आपकी जरूरत के लिए। बाकी और कुछ भी नहीं, आपको हम और कुछ भी अलाउ नहीं करेंगे। Power exercisable if there is reason to suspect concealment. Concealment, अगर हमें डाउट है कि कहीं और भी कुछ और डेटा हिडन है तो हम वहाँ पे भी, वहाँ भी ब्रेक ओपन करके लॉक वो बिल्डिंग का भी हम पूरा का पूरा सर्च एंड सीजर कर सकते हैं। Any person may not merely in respect of any books of accounts, other documents found as a result, but also in respect of all matters for the purpose of investigation under the Act. Empowered to search any person. आ, अच्छा रुकिए, मैं जो आप लोगों को रीजन टू सस्पेक्ट वगैरह की बात कर रहा था वो मैंने दूसरी बिल्डिंग की बात कर लिया, मैं इसके बारे में बताता हूँ। सपोज कीजिए, सपोज कीजिए मैं आपको एक, अ, सीनो, सिनेरियो बताता हूँ कि मेरी क्लास चल रही है, लेट्स से क्लास के अंदर में स्टूडेंट्स वगैरह बैठे हैं, सुबह सुबह की क्लास चालू है और एकदम से इनकम टैक्स वाले आ गए और मेरा एम्प्लॉय आया भागते हुए कि सर रेड पड़ गई है। मेरे पास एक डायरी है बहुत ही इंपॉर्टेंट, उसके अंदर ये पूरा मेरा दो नंबर का डेटा पूरा का पूरा उसमें पड़ा है। क्लास में बैठे हुए एक स्टूडेंट को मैंने बोला भैया तू इसको जेब में डाल दे, तू जा यहाँ से, भाग गया यहाँ से, तो तू मेरा कस्टमर है। अल्टीमेटली एम्प्लॉय स्टूडेंट क्या है, स्टूडेंट मेरा कस्टमर है। तो उसको मैं बोला तू जा यहाँ से, और अब इनकम टैक्स ऑफिसर्स को कुछ मिलेगा ही नहीं, मैं निश्चिंत हूँ। यहाँ इनकम टैक्स कमीशन को पावर्स दिए गए हैं, इनकम टैक्स ऑथोराइज ऑफिसर्स को पावर्स दिए गए हैं कि उन्हें अगर किसी भी बंदे को इंस्पेक्ट करना है, या उस बिल्डिंग के अंदर घुसना चाहता है या उस बिल्डिंग से निकल रहा है, हर बंदे को वो पूरे तरह से चेक करेंगे जहाँ उनको लगता है कि इसने कोई तो चीज कंसील करके रखी है, छुपा के रखी है। क्लियर है? Search any person any in और अबाउट द बिल्डिंग, उस बिल्डिंग के अंदर या तो है वो ऑलरेडी या था, और in respect of which the search has been authorised if he has reason to suspect that any article which the search is being made is concealed, is concealed, या तो वो मेरा एम्प्लॉय होगा या फिर वो मेरा एम्प्लॉय नहीं होगा। Wordings are any person, any person. Authorized person is also entitled to search any person who has got out or is able to get into the building. या तो बिल्डिंग से निकल चुका है, पहले ही भाग गया बिल्डिंग से, हम जाके उसको पकड़ेंगे और उसको पूरा का पूरा सर्च करेंगे, या वो बिल्डिंग के अंदर घुसना चाहता है और इज इन द बिल्डिंग, या फिर कोई जगह गार्डन वगैरह हो गया, vessel, vehicle, aircraft, in respect of search has been authorized if he has reason to suspect that the person has secreted any document, jewelry, bullion, जो भी वैल्यूएबल आर्टिकल्स बोल दीजिए वो सब उसने छुपा के रखा है। The reason to believe must be recorded but not required to be disclosed. Clear है यहाँ तक है?
Power exercisable outside jurisdiction if delay is prejudicial to the interest of the revenue. Point समझ लीजिए। हुआ क्या, मैं एक असेसिंग ऑफिसर हूँ और मेरे मतलब assume I am an assessing officer और मेरे ज्यूरिसडिक्शन में एक बंदा आता है जो बिजनेस करता है, बंदा आता है जो बिजनेस करता है, पर उसका principal place of business Hyderabad है। लेट्स से उसका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ है, हैदराबाद। तो हैदराबाद का जो असेसिंग ऑफिसर है, मैं नागपुर में हूँ, लेट्स अज्यूम मैं नागपुर में हूँ, हैदराबाद का जो असेसिंग ऑफिसर है वो असेसिंग ऑफिसर के ज्यूरिसडिक्शन में वो आता है क्योंकि प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस वहाँ पे आता है। क्लियर है? यानी मेरी कोई अथॉरिटी नहीं है। मेरे पास एक इंफॉर्मेशन आई, आज कैश ट्रांसफर होने वाली है पचास लाख रुपए की, कैश ट्रांजैक्ट होने वाली है पचास लाख रुपए की अनअकाउंटेड। अब मैं उस असेसिंग ऑफिसर को कॉल करूँगा, वो कब आएगा, वो कब सर्च करेगा, वो कब रेड कंडक्ट करेगा, इतना आसान तो है नहीं, है कि नहीं? वो अगली फ्लाइट पकड़ के भी आएगा और तब तक के ट्रांजैक्शन हो गया तो। तो अब मुझे पता है ना कि लफड़ा होने वाला है, तो मैं क्या करूँगा, मैं रेड मार दूँगा, मैं वारंट इशू करूँगा, मेरे कमिश्नर को बोलूँगा मुझे पावर दीजिए, मेरे डायरेक्टर को बोलूँगा मुझे पावर दीजिए, और मैं जाके रेड मार के आ जाऊँगा। क्लियर है? ये पावर्स यहाँ पे बात की गई है। Commissioner, principal commissioner, income tax has power to authorise search of any building, place, vessel, vehicle, aircraft within his territorial jurisdiction, जिसके ज्यूरिसडिक्शन में आता है वो, and also in case where he has no jurisdiction over the person concerned, if he has reason to believe that delay in obtaining authorization from commissioner or principal commissioner having jurisdiction over that person. उस बंदे के ऊपर जिसका ज्यूरिसडिक्शन है उससे परमिशन लेने में अगर डिले हो जाएगा over the person prejudicial to the interest of the revenue, तो हमें नुकसान हो जाएगा। तो हम दो जगह रेड मार सकते हैं, एक जो हमारे ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं, हम ही असेस करते हैं ऐसे असेसीज को, या जिनको हम असेस नहीं करते पर वो हमारे ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं। और अगर पर ये कब कर सकते हैं, हमारे ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं, अगर डिले हुआ तो नुकसान हो जाएगा इसी पॉइंट पे, नहीं तो हम लोग रेड नहीं मार सकते। क्लियर है? Authorization for search in other places not specified in the warrant, ये वाला पॉइंट मैं आप लोगों को पहले बोल रहा था। मैं एक बिल्डिंग में रेड मारने गया और मुझे पता चला कि इस बिल्डिंग में नहीं, इसकी बाजू की बिल्डिंग है, या थोड़ी दूर एक और असेसी की बिल्डिंग है, यानी हमको डॉक्यूमेंट्स मिले कि यहाँ एक और बिल्डिंग है, वहाँ सब कुछ छुपा हुआ है, वहाँ सब कुछ पड़ा हुआ है, चाबियाँ निकली वहाँ की, कोई और बिल्डिंग है वहाँ की पूरी की पूरी चाबियाँ निकल गई। ठीक है, तो हम इमीडिएटली क्या करेंगे, इमीडिएटली सर्च वारंट निकालेंगे उस बिल्डिंग का और वहाँ जाके भी सर्च कर लेंगे। यानी हमको लगता है कि कहीं और कंसील्ड है, हम वहाँ भी रेड मार देंगे। अब आप दिक्कत समझिए, टेक्निकल इशू समझिए। टेक्निकल इशू ये है, again I am an assessing officer, I am sitting in Nagpur, मेरे असेसी का principal place of business Nagpur में है, क्लियर है, पर उसके बिजनेसेस और भी कई सारी जगहों पे होते हैं। लेट्स से उसका एक प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस है रायपुर। रायपुर के अंदर में उसने कंसील करके रखा है, छुपा के रखा है कुछ, तो मैं यहाँ से वारंट लिया कमिश्नर से, मेरे गया, रेड मारी, रेड मारी और पता चला कि वहाँ जिस बिल्डिंग का मैं वारंट लेके आया हूँ ना, उसके अलावा और एक बिल्डिंग है, वहाँ पे भी कुछ ना कुछ ऐसा डेटा पड़ा है। अब एक बात ध्यान रखिए, जो वारंट होता है ना, वो वारंट हमेशा हार्ड कॉपी में ओरिजिनल होना चाहिए, जेरोक्स, स्कैंड कॉपी वगैरह नहीं चलेगा। अब मैं अगर वापस जाऊँगा, कमिश्नर से मेरे परमिशन लेके आऊँगा, टाइम निकल जाएगा, तब तक ये तो ऐसी ऐसी चीजें छुपा देगा, मुझे तो इमीडिएट रेड मारने की जरूरत है। ऐसे में मैं मांगूँगा सपोर्ट वहाँ के जूरिस्डिक्शनल कमिश्नर से, उसको बोलूँगा आप मुझे पावर दे दीजिए वहाँ पे रेड मारने की, उससे पावर लेके मैं वहाँ पे रेड मार दूँगा। ये बातें यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। Where a search for books of accounts documents has been authorized by a person who is competent to do so, Principal Chief Commissioner, Chief Commissioner, Principal Commissioner, Commissioner has reason to suspect that books of accounts or documents are kept in any building, place, vessel, vehicle or aircraft. अब मैं बार-बार बिल्डिंग बोल रहा हूं, इसमें प्लेस, व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट सब आते हैं। Specified in search warrant, he may authorize the authorized officer to search such other building, place, vessel, aircraft. Accordingly, if the search warrant is issued to the principal commissioner or commissioner or income tax authorizing the search in particular place specified in search warrant, the authorized officer finds that the books of accounts documents have been secreted in a building not specified in the warrant, he can request the local commissioner, local commissioner to authorize him to do so. Clear है? देखिए हम लोग यहाँ बार-बार ऑथोराइज ऑफिसर की बात करें, एक बात ध्यान रखिए, authorise officer is not assessing officer. Generally assessing officer authorise officer नहीं होता है। ओके, मैं दूसरे चैप्टर में जाता हूँ, हमारा assessment का जो चैप्टर है। मुझे आपको इसमें बेसिकली बस मेरा ऑथोराइज्ड ऑफिसर मुझे आपको बताना है और कुछ नहीं, मेरा मेन कंसर्न बस उतना सा है। चलिए ठीक है, हम बाद में डिस्कस कर लेंगे वो पॉइंट, मैं वापस से पीछे आ जाता हूँ। यहाँ पे जनरली जो बंदा आपका ये सर्च वगैरह सब कुछ करता है ना, ये जॉइंट कमिश्नर्स, एडिशनल कमिश्नर्स या उसके ऊपर के लेवल के लोग होते हैं। ठीक है, हम लोग आगे देख लेंगे, फिलहाल हमारा ये मेन मुद्दा नहीं है। आगे बढ़ते हैं, रेब्यूटेबल प्रेजम्पशन। रेब्यूटेबल प्रेजम्पशन जो भी मिलेगा प्रेमाइस में, जो भी हम मानेंगे सब कुछ असेसी का है और सब कुछ सही है, फेक नहीं है कुछ भी, रेब्यूटेबल प्रेजम्पशन। ठीक है, Books of accounts, documents, assets found in the possession of the person belong to the person and also contents of the books are true and that signatures in any document belongs to the assessee. एक कागज मिला, कागज के ऊपर लिखा हुआ है कि 4 करोड़ रुपए आए, 5 करोड़ रुपए गए, ऐसे ही पूरा का पूरा हिसाब लिखा है। सामने वाले ने बोला कि नहीं, मैं तो बस एक पूरा बिजनेस का आइडिया लिख रहा था कि ये बिजनेस अगर करना है तो कुछ इस तरीके से होगा। वो बोलेगा नहीं, हम मान लेते हैं कि ये सब सही है, आप बाद में प्रूव करते रहिए। फिलहाल Section 132 जब हम लोग रेड कर रहे हैं, हमको तो जो मिला हम मानेंगे सही है, आप बाद में प्रूव कीजिए कि ये गलत है। आप प्रूव कर लेंगे ये सारे के सारे इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब गलत है, तब देखा जाएगा। 153 assessment में देखिए, अभी तो हम लोग सब कुछ मान लेंगे कि सब कुछ सही है। पॉइंट समझ में आया? एक पेपर मिला, पेपर के ऊपर कच्ची रसीद है, कच्ची रसीद के ऊपर लिखा हुआ है कि मैं आपसे एक प्रॉपर्टी खरीद रहा हूं, प्रॉपर्टी के तहत मैंने आपको 10 लाख रुपए कैश में देके रखे हैं, कच्ची रसीद है, ठीक है। अब जनरली प्रॉपर्टी में कच्चे पक्के का हिसाब होता है तो एक वो कच्ची रसीद बनती है, वो कच्ची रसीद के हिसाब से मैंने आपसे प्रॉपर्टी खरीद ली। क्लियर है यहाँ तक क्या? अभी पूरी की पूरी प्रॉपर्टी मैं खरीदने का हूं, मान लिया जाएगा कि अब मैं उनको बोल दूंगा कि नहीं ये तो बस एक ऐसा ही, मतलब ये कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है, आप सामने वाले को पूछ लो, उसके पास ऐसा कुछ है ही नहीं, प्रॉपर्टी उसी की है, प्रॉपर्टी मेरी है ही नहीं। मैं तो ऐसे ही एक लिख रहा था, मैं सामने वाले को समझा रहा था तेरी प्रॉपर्टी खरीदना है तो मैं कुछ इस तरीके से खरीद सकता हूं, ठीक है, नहीं माना जाएगा, it will be assumed कि ये सब सही है, ठीक है। उसके ऊपर साइन वगैरह बोलेगा नहीं ये तो फर्जी डॉक्यूमेंट है, कुछ नहीं माना जाएगा, सब कुछ करेक्ट मान के पूरे के पूरे ले लिए जाएंगे आपसे डॉक्यूमेंट्स वगैरह। क्लियर है? तो rebuttable presumption is whatever received belongs to the assessee and is correct, nothing is false in it. उसमें कोई साइन वगैरह मिला, it is deemed to be of that of the assessee, logically उसमें थोड़ा बहुत लॉजिक लगाया जाएगा। एक होता है deemed seizure. Deemed seizure stock in trade को नहीं लगेगा। कभी-कभी कुछ चीजें रेड करना, अपने साथ लेके जाना, सीज करके लेके जाना इतना आसान नहीं होता। जैसे कि असेसी ने क्या किया, असेसी ने एक बहुत बड़ा सारा अपने घर के अंदर में सोने का मंदिर बना के रखा है, बड़ा सारा सोने का मंदिर बना दिया अपने खुद के घर के भगवान के लिए। हम लोगों ने, हम लोगों ने क्या बोलता हूं मैं, असेसिंग ऑफिसर ने रेड मारी, ऑथोराइज्ड ऑफिसर, मैं जब भी असेसिंग ऑफिसर बोल रहा हूं ना इस सेक्शन में ध्यान रखिए हम ऑथोराइज्ड ऑफिसर की बात कर रहे हैं। असेसिंग ऑफिसर मैं 153 ए से शुरू करूंगा। ऑथोराइज्ड ऑफिसर ने रेड मारी, ऑथोराइज्ड ऑफिसर ने रेड मारी, वहां से सब कुछ ले जाना चाहता है। अब ये सोना कैसे उठा के लेके जाए उसको समझ में नहीं आ रहा, ये गोल्ड को उठा के कैसे लेके जाए, तो अब इसको सीज तो करना है, सीज नहीं करेंगे असेसी लेके भाग जाएगा, असेसी बाद में बेच देगा, हमको ये नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, उस मंदिर के ऊपर लॉक लगा देंगे और लॉक के ऊपर वो एक आपको लाल रंग रंग का एक दिखता है, वो पूरा का पूरा वो लोग एक सील लगा देते हैं कि ये लॉक नहीं खुल सकता, and it is deemed to be, it is said to be a deemed seizure. आप समझ रहे हैं ये क्या है, deemed seizure. Now what do I mean by deemed seizure?
डीम्ड सीजर का मतलब ये है कि ये सीज कर लिया हमने, ये आपके प्रीमाइस में ही पड़ा है पर ये डीम्ड टू बी सीज्ड है, आपको ये ताला खोलने के लिए पहले हमसे परमिशन लेनी पड़ेगी। आप ये ताला तब तक नहीं खोल सकते जब तक हम आपको परमिशन नहीं दे सकते। तो ऐसी बहुत सारे assets because of its volume, weight and other reasons we can not take it, या मे बी रिस्क, बॉम्ब्स वगैरह हैं उसके अंदर में, तो कोई रिस्क इन्वॉल्व है, हम इसको अपने साथ नहीं लेके जा सकते, तो इसीलिए हम इसे आपके यहाँ पे ही छोड़ देते हैं, लॉक कर देंगे हम उस रूम को, सील कर देंगे, आप इस रूम को बिना हमारी परमिशन के नहीं खोल सकते। It is deemed to have been seized. Where it is not possible or practicable because of physical possession of the articles to remove for volume, weight or other physical characteristics, the authorized officer may serve an order to the owner or the person who in immediate possession thereof that he shall not remove, part with, deal with it except with the previous approval of the authorized officer. Deemed to be seized such valuable articles or thing. This is known as a restraint order. I hope यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब मैंने आपको जो रेब्यूटेबल प्रेजम्पशन के बारे में बात किया, assessment वाला चैप्टर ओपन कीजिए, उसमें पेज नंबर 17.69, 17.69, presumption as assets, books of accounts etcetera, कि जो भी कुछ आपके मिला है, अब ये न केवल उन्होंने, मतलब ये प्रेजम्पशन क्यों डाला गया, आप इसके पीछे का बैकग्राउंड समझिए। हमने रेब्यूटेबल प्रेजम्पशन पढ़ा कि ये 133 के अंदर में कि जो भी कुछ मिलेगा सब कुछ आपका। सर्वे के दौरान भी ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिल सकते हैं, सर्वे के दौरान भी ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिल सकते हैं। अब सर्वे के समय अगर कोई डॉक्यूमेंट्स मिले तो क्या उस दौरान भी इट विल बी प्रेज्यूम्ड कि वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स भी क्या आ, मतलब, मतलब वो सारे के सारे जेन्युइन है, फेक नहीं है, उसमें किसी प्रकार का कोई गड़बड़ वगैरह नहीं है। तो देखिए इन्होंने यहाँ पे थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन किया 132 और सर्वे अंडर 133 ए, सर्च एंड सीजर सर्वे, इन दोनों ही केसेस में जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स मिले हैं, मनी बुलियन वगैरह जो भी कुछ मिला है, सब कुछ असेसी का है। Such books of accounts are correct, उसमें कोई गड़बड़ नहीं है, सिग्नेचर वगैरह जो भी है वो सारी की सारी असेसी की है, और वो duly document stamped, executed, attested वगैरह सबको ड्यूली किया गया है। यानी सब कुछ असेसी को बिलोंग करते हैं अनलेस अदरवाइज प्रूव्ड। प्रूव्ड वाली बात अलग हो गई, otherwise it will be presumed कि ये सब कुछ असेसी के है। इवन सर्वे के अंदर में ये अजम्पशन डाला गया। क्लियर है यहां तक क्या? चलिए नाउ कुछ केसेस में हमने पढ़ा सीजर होता है, डीम्ड सीजर होता है। कुछ केसेस में असेसी सीज करके नहीं लेके जाता, असेसी ऑथोराइज ऑफिसर सीज करके नहीं लेके जाता। कब नहीं लेके जाता? एक तो होता है खुद असेसी के कुछ ऐसे एसेट जो उसको लगता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह में है, हम उनकी बात नहीं कर रहे, हम दूसरी बात कर रहे हैं यहाँ पे। मेरे यहाँ रेड हुई, मेरे यहाँ रेड के दौरान कुछ ज्वेलरी मिली, मैंने बोला यार ये ज्वेलरी मेरी है ही नहीं, समझिए उसके पहले का बैकग्राउंड। मेरा एक दोस्त है, मेरा एक दोस्त वो और उसकी वाइफ सिर्फ दो जन घर में रहते हैं, लॉकर वगैरह उसने लेके नहीं रखा है क्योंकि उसे भरोसा नहीं है बैंक्स वगैरह के ऊपर। वो क्या करता है, जब भी कहीं पे भी बाहर जाता है तो अपनी पूरी की पूरी ज्वेलरी मेरे पास देके जाता है, बोलता है यार सुमित तू अपने घर पे रख के रख, बराबर है। अब ऐसी वो अपनी ज्वेलरी देके शादी में गया हुआ था और मेरे यहाँ रेड पड़ गई, रेड पड़ गई ज्वेलरी मैंने, मैंने बोला ये ज्वेलरी मेरी है ही नहीं, ये तो मेरे दोस्त की है। अब हमने पढ़ा रिब्यूटेबल प्रेजम्पशन है, जो मिलेगा सब आपका, हम तो लेके जाएंगे, हम तो सीज करेंगे। अब मैं आगे जाके आपको बताऊंगा एक दिक्कत होती है अगर ये लोग सीज करके लेके चले जाते हैं तो। जब सीज करके लेके जाएंगे ना, तो जब मेरे दोस्त की है तो वो वहां जाएगा, वहां जाके प्रूव करेगा सर ये तो सारी की सारी ज्वेलरी मेरी है, ये उसकी है ही नहीं। तो वो असेसिंग ऑफिसर ये पूरी ज्वेलरी उठा के मेरे दोस्त के असेसिंग ऑफिसर को दे देगा और उसका भी assessment 153 ए में हो जाएगा। बहुत लंबा प्रोसेस हो गया और बहुत टीडियस प्रोसेस हो गया। इसलिए यहां पे ये एक पॉइंट डाला गया कि सपोज कीजिए कि क्लियर है फैक्ट से कि वहां पड़ा हुआ एसेट मेरा है ही नहीं, असेसी अवेलेबल जिसका है वो अवेलेबल है और वो और मैं सेम असेसिंग ऑफिसर के ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं। लेट से सेम ज्यूरिसडिक्शन होना जरूरी है क्योंकि बहुत इजीली प्रूव किया जा सकता है। फिर बोलता है, मैंने उसे कहा मैं आपके ज्यूरिसडिक्शन में आता हूं, आप असेसिंग ऑफिसर को बोलता हूं भैया मैं असेसिंग ऑफिसर ऑथोराइज ऑफिसर नहीं, असेसिंग ऑफिसर मैं आपके ज्यूरिसडिक्शन में आता हूं, ऑथोराइज ऑफिसर भी के भी ज्यूरिसडिक्शन में मैं आता हूं ऑब्वियसली। तो वो ऑथोराइज ऑफिसर को मैं बोलता हूं देखिए वो जो मेरा दोस्त है वो भी आपके ही ज्यूरिसडिक्शन में आता है, आपके ही ज्यूरिसडिक्शन में आता है, आपके पास उसकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, सब कुछ है, आप अभी रेड कंप्लीट करके जब जाएंगे तो चेक कर लीजिए ये सारी ज्वेलरी उसी की है। तो बोलता है ठीक है, नहीं लेके जाता, नहीं लेके जाता, पर जब तक मैं नहीं लेके जाऊंगा आप इस ज्वेलरी को इस जगह से बाहर नहीं निकालेंगे, डीम सीजर लगा देंगे इस पे। पर ये डीम सीजर एक्चुअली, एक्चुअली है नहीं, ये deem to be seized for some time है। मैं जाऊंगा, मैं चेक करूंगा, अगर मुझे लगता है कि सही है, आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में ये पूरी ज्वेलरी मेरे सामने वाले ने दिखा के रखी है, आपकी बात सही है, तो मैं आपको बोल दूंगा ठीक है आप ये लेके चल जाइए। अगर गलत प्रूव होगी मैं आऊंगा वापस से इसको सीज करके लेके चले जाऊंगा। क्लियर है यहाँ तक के? मतलब आगे का टीडीएस प्रोसेस रोकने के लिए असेसिंग ऑफिसर ऐसा करेगा। He is not bound to do it but he can do it. Authorized officer may, where it is not practicable to seize the books of accounts, other document, money, bullion, etc., for reasons other than those mentioned above. यानी डीम सीजर वाला पॉइंट नहीं है। Serve an order on the owner of the person who is in immediate possession or control that he shall not remove, part with, deal except with the previous permission of the officer, and such officer may take such steps as may be necessary to ensure compliance with this subsection. अब सपोज कीजिए authorized officer is a very busy person, इतना फ्री नहीं रहता कि एक बार वो जाके चेक करेगा, उसके बाद में देखेगा हाँ ये सब बराबर है, और फिर अपने को फोन करके बोलेगा हाँ हाँ लेके जाओ आपको, या डॉक्यूमेंट भेजेगा। He is a busy person, उसके पास टाइम नहीं है, वो रिप्लाई नहीं करेगा।
तो क्या तब तक कि वो ज्वेलरी मेरे पास ही पड़ी रहेगी, मेरा दोस्त लेके नहीं जाएगा? दिक्कत वाला काम है। तो इसीलिए इस पॉइंट के अंदर बोला गया कि इस पॉइंट में जो भी ज्वेलरी पीछे से छोड़ के गई है, बुलियन छोड़ के गया है, बुक्स ऑफ अकाउंट छोड़ के गया है, जो पीछे से छोड़ा गया है, इस पॉइंट के अंदर में वो सारी की सारी 60 दिन बाद डीम कर ली जाएगी कि सामने वाला लेके जा सकता है। ठीक है, serving the notice shall not be deemed to be seizure of such valuable articles or thing, such order shall not be in force for a period of exceeding 60 days. 60 दिन के ऊपर का ये ऑर्डर नहीं हो सकता। क्लियर है? यानी 60 दिन बाद मेरा दोस्त आएगा लेके चल जाएगा, या फिर उसके पहले असेसिंग ऑथोराइज ऑफिसर का रिप्लाई आ गया तो ऑथोराइज ऑफिसर के रिप्लाई के बाद में वो लेके चला जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? Making copies and taking extracts of books of accounts is permitted. जो भी बंदा जिसके पास भी अब वो कस्टडी में बुक्स चलेगी, मुझे मेरी बुक्स ऑफ अकाउंट चाहिए, मेरे यहाँ रेड हुई है, तो फिर मैं क्या करूंगा, मैं जाके उनका जेरोक्स वगैरह सब कुछ लेके आ जाऊंगा। Time limit for handing over the books of account to the jurisdictional authorized officer where authorized officer has no jurisdiction. ये वाला पॉइंट कब एप्लीकेबल हुआ? ये वाला पॉइंट एप्लीकेबल हुआ तब जब मैंने आपको बोला था ना कि भाई मेरे ज्यूरिसडिक्शन में वो बंदा नहीं आता, पर न्यूज जरूरी थी इसलिए मैंने रेड मार दी। रेड में मैंने कैश पकड़ी, बुलियन पकड़ा, वैल्यूएबल आर्टिकल्स पकड़े, बुक्स ऑफ अकाउंट सीज की, सब कुछ सीज करके रख लिया, पर उस बंदे का assessment मैं तो कर नहीं सकता। उस बंदे का assessment कौन करेगा? उस बंदे का assessment तो उसका असेसिंग ऑफिसर करेगा। मैंने जो कुछ सीज किया मुझे उसको देना पड़ेगा। मेरे ऊपर टाइम लिमिट दी गई कि मुझे ये सब कुछ मेरा assessment कंप्लीट होने के बाद, रेड सर्च assessment नहीं सॉरी सर्च सीजर कंप्लीट होने के बाद, सर्च सीजर कंप्लीट होने के बाद 60 दिन के अंदर अंदर सामने वाले को लौटाना पड़ेगा। 60 दिन के अंदर हमें सामने वाले को लौटाना पड़ेगा। 60 days from the date on which the last of the authorizations for search was executed and thereupon the powers were exercised. Clear है? 60 डेज के अंदर अंदर from the date of completion of search. अब अगला पॉइंट और अगली प्रॉब्लम, असेसी क्या करता था? असेसी दो नंबर का पैसा कमाता था, कोई टैक्स वैक्स नहीं भरता था, प्रॉपर्टीज खरीद लेता था, बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज खरीद के रखी है, खुद के नाम पे कुछ नहीं खरीदा, दूसरों के नाम पे खरीद लिया, पर उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स पूरे के पूरे अपने पास रख के रख लिया और उन लोगों से ब्लैंक स्टैम्प पेपर साइन करवा के रख लिया। ठीक है, रेड गिरी, रेड में सब कुछ सीज कर लिया गया, सब कुछ सीज कर लिया गया, ये पेपर्स भी डीम कर लिए गए कि ये सारी प्रॉपर्टीज आपकी है, बेनामी ट्रांजैक्शंस मान लिए गए और बेनामी ट्रांजैक्शंस के नाम पे पूरे के पूरे पेपर्स भी लेके चले गए। अब असेसी क्या करेगा? असेसी अगले दिन सारी प्रॉपर्टीज बेच के इंडिया छोड़ के भाग जाएगा। आप वैल्यूएबल आर्टिकल सीज कर सकते हो, आप बुलियन सीज कर सकते हो, आप कैश सीज कर सकते हो, आप बुक्स ऑफ अकाउंट सीज कर सकते हो, आप प्रॉपर्टी को कैसे सीज करोगे? जमीन है वो तो, प्रॉपर्टी को सीज करना मुश्किल है। एक फ्लैट के ऊपर ताला मार के चल जाओगे, अरे मैंने बेच दिया फ्लैट, जब तक कि आप नोटिस ऑफ assessment दोगे तब तक के तो मैं भाग चुका हूंगा।
डिपार्टमेंट को पता था कि ये सारे लफड़े भी होते हैं। उन्होंने क्या किया, उन्होंने अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी लगाना शुरू कर दिया। जो भी ऐसी प्रॉपर्टीज मिलेगी, ये प्रॉपर्टीज आप बेच नहीं सकते, हम आपको बेचने ही नहीं देंगे ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज। हम रेड कंप्लीट करने के 60 दिन के अंदर अंदर इन प्रॉपर्टीज को अटैच कर लेंगे। अगर हमें लगता है कि आप भाग जाओगे, अगर हमें लगता है कि आप भाग जाओगे, हम इन प्रॉपर्टीज को अटैच कर देंगे against the demand under this search, seizure के जैसा ही। For the purpose of protecting the interest of revenue and safeguarding the recovery, authorized officer during the course of seizure for a period of 60 days from the date the last authorization for search was executed, record in writing that it is necessary to do so with prior approval of obviously Director General, General Principal Director, provisionally attach the property belonging to the assessee. हम प्रोविजनली इस प्रॉपर्टी को अटैच कर देंगे। क्लियर है यहां तक है? ये अटैचमेंट कब तक रहेगा? assessment कंप्लीट होने का, 153 ए assessment कंप्लीट होने के 6 महीने तक के। Subsection will cease to have effect after the expiry of 6 months from the date of order under subsection 9B. Under subsection 9B, every provisional attachment made under subsection 9B shall cease to have effect after the expiry of period of 6 months from the date of order referred to under subsection 9B. अच्छा सॉरी, मैं आप लोगों को यहाँ पे ऑर्डर से 6 महीने बोल रहा था। This is the order not under 153A, the order under 132। अभी हमने ऊपर जो ऑर्डर पास किया उसके 6 महीने तक के। पर इसके आगे भी अटैचमेंट रहता है, हम आगे के सेक्शंस के अंदर में पढ़ेंगे। ये attachment can be extended further. Ultimately ये अटैचमेंट क्यों हो रहा है? रिकवरी के लिए। आप बेच के ना भाग जाओ। सिर्फ 6 महीने का पीरियड क्यों बोल रहा है? क्योंकि तब तक 153 ए का आपका assessment शुरू हो जाएगा। फिर भी हमें अटैच करके रखना है, हमें प्रॉपर्टी को बेच जाने नहीं देना है सामने वाले के हाथ से, इसीलिए इसमें फर्दर पीरियड आ सकता है। क्लियर है यहाँ तक? क्या समझ में आया आपको? जहां हमें लगता है कि वैल्यूएशन ऑफ द प्रॉपर्टीज निकालना जरूरी है to determine what is the fair value of the assets, आप वैल्यूएशन ऑफिसर को रेफर कर सकते हैं। वैल्यूएशन ऑफिसर को रेफर कर सकते हैं। During the course of search or seizure within a period of 60 days from the date of last authorization, make a reference to valuation officer who shall estimate the fair market value of the property in the manner defined and submit a report within a period of 60 days from the date of receipt of reference. आपका सर्च खत्म हो गया, 60 दिन के अंदर वैल्यूएशन ऑफिसर से रिपोर्ट मंगा लीजिए to determine the fair value of the asset, और वो 60 दिन के बाद 60 दिन के अंदर अंदर वैल्यूएशन ऑफिसर आपको रिपोर्ट दे देगा कि what should be the fair value of such property, ताकि उसके बेसिस पे आप फर्दर उसके ऊपर एक्शंस वगैरह ले सके। होता क्या था, पॉइंट समझिए। आज की डेट में क्या होता है, प्रॉपर्टीज से रिलेटेड बात करते हैं। मैक्सिमम लोग अपना ब्लैक मनी व्हाइट मनी में कन्वर्ट प्रॉपर्टी से करते हैं। मैंने एक प्रॉपर्टी खरीदी 2 करोड़ रुपए में लेट से, पर एक्चुअली 5 करोड़ दिए हैं। बुक्स में 2 करोड़ दिख रहा है क्योंकि मार्केट वैल्यू वगैरह 2 करोड़ है, उसके बेसिस पे मैंने खरीद ली, 3 करोड़ तो मैंने कैश दी थी।
अब प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट मेरे यहाँ पड़े हैं, मिले प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट, सामने वाले को डाउट हो रहा है कि नहीं मैंने तो अंडर वैल्यू किया है, वो वैल्यूएशन ऑफिसर को बोलेगा तुम वैल्यू करो इस प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, बैकडेटेड, मैंने जिस दिन खरीदा उस दिन के हिसाब से बताओ कि इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए। ये मेरे यहाँ सर्च कंप्लीट होने के 60 दिन के अंदर अंदर वो वैल्यूएशन ऑफिसर को बोलेगा और वैल्यूएशन ऑफिसर 60 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट देगा कि उसकी वैल्यू क्या होना चाहिए। क्लियर है यहाँ तक क्या? आपको ऊपर nine A, nine B, nine D के बारे में बोला गया। नाइन डी वैल्यूएशन ऑफिसर के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, nine B provisional attachment of property के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, nine A books of accounts वगैरह जो भी ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर के मतलब ट्रांसफर करना है दूसरे असेसी को, nine A, nine B, nine D, इन तीनों में हमने 60 दिन की बात की है। 60 दिन कब से काउंट करना है? मैंने आपको बोला जिस दिन assessment कंप्लीट हो गया। Recorded in the last panchnama drawn on the person under the warrant, last panchnama जो भी था उसके बेसिस पे, यानी जिस दिन ऑडिट कंप्लीट हुआ। इन शॉर्ट एक रूल हमेशा ध्यान रखिए, अभी हम आगे 153 ए भी पढ़ने वाले हैं। जब भी हम असेसिंग ऑफिसर को टाइम देते हैं ना, असेसिंग ऑफिसर को कि भैया तुझे कब से एक्शन लेना है, तो हमेशा क्लोज डेट से लेंगे। ये डेट था लास्ट जब सर्च वगैरह खत्म हुआ, इस दिन के आगे से टाइम देंगे। और जब भी हम असेसी के लिए कैलकुलेशन करेंगे ना, तो असेसी के लिए पहला दिन जिस दिन रेट पड़ी उस दिन से कैलकुलेशन करेंगे। ये एक बेसिक बात ध्यान रखना हमेशा, ठीक है। आगे जाके हम लोगों को 153 ए में रेफरेंसेस आएंगे, इसीलिए तो एज अ स्टूडेंट आपके लिए बहुत ईजी रहेगा। असेसिंग ऑफिसर को जब भी टाइम दे रहे हो तो क्लोज से टाइम दो, उसको टाइम दे रहे हो, कोई काम, ये काम तेरे को खत्म करना है, ये काम कब तक के करना है, लास्ट डेट जब रेड हुई थी उसके आगे से टाइम देना शुरू करेंगे। पर असेसी को जब भी टाइम देंगे तो बिगनिंग से टाइम देना शुरू करेंगे। क्लियर है? Request by a person for return of books of accounts. किसी कोई बंदा, अब देखो मैं आपको एक बहुत टेक्निकल इशू बताता हूं जो आज की डेट में बहुत ज्यादा रेलिवेंट है, एसएपी। आपके सारे के सारे रिकॉर्ड्स एसएपी में है, सामने वाला सीज किया, हार्ड डिस्क लेके चला गया। अब मैं उसको बोलता हूं सर मेरा डेटा है उसमें, मैं डेली अकाउंटिंग कैसे करूं, एसएपी है वो। तो बोलता है ठीक है एक्सट्रैक्ट लेके चल जाओ। अरे एक्सट्रैक्ट कैसे लेके जाओगे, दूसरे हार्ड डिस्क में लेके जाओ। ये सारी की सारी चीजें तो प्रोटेक्टेड होती है हर चीज से, मतलब अगर आपने हार्ड डिस्क तक चेंज कर दी तो दूसरे इसमें चलते नहीं है सिस्टम्स वगैरह। बोलता है सर पॉसिबल नहीं है, आपको वो हार्ड डिस्क ही मुझे देना पड़ेगा, सर्वर है वो, सर्वर का हार्ड डिस्क है। क्लियर है यहाँ तक क्या? तो अब हम उसे रिक्वेजिशन दे रहे हैं भैया लौटा वो चीज को, अदरवाइज हमारा काम रुक जाएगा। या फिर कुछ ऐसे केसेस में हम लोग उनको बोलेंगे लौटाने के लिए जहां पे हमको लगता है कि जैसे मनी लेके गया, बुलियन लेके गया, जो भी चीजें उठा के लेके चला गया। मेजरली हम लोग यहाँ पे बुक्स ऑफ अकाउंट्स की बात कर रहे हैं, आगे जाके हम लोग देखेंगे मनी बुलियन वगैरह, जहां उसको बोलेंगे भैया तुम्हारी डिमांड कितनी बनती है, लेट्स से वो बोलता है 20 करोड़ बनती है, उसके ऊपर पेनल्टी वगैरह सब कैसे बनता है, वो बोलता है सब मिला के 40 करोड़ हो जाएगा, 50 करोड़ तुम मेरे यहाँ से कैश उठा के लेके गए हो, अरे 10 करोड़ तो लौटा दो। आगे जाके देखेंगे ये सब बातें। If a person legally entitled to the books of accounts, other documents seized, objects for any reason To the approval given by principal commissioner, chief commissioner, commissioner, principal director, director general, period of retention of the same, the assessing officer beyond 30 days, he may make an application to the board stating the reasons for such objection and requesting for return of books of accounts or documents may, after giving an opportunity of being heard, pass the order as it deems fit. जरूरी है बुक्स ऑफ अकाउंट दीजिए, उसके बिना काम नहीं हो सकता। ये पॉइंट ऐसे केसेस के लिए डाला गया है। क्लियर है यहाँ तक के? Rules providing procedures to be followed by authorised officer. Authorised officer क्या रूल्स फॉलो करेगा जब भी वो सर्च सीजर वगैरह कर रहा है, तो he should have the authority वगैरह उनके लिए बोला है for obtaining entry into any building, place, vessel, aircraft वगैरह। तो जो भी प्रिस्क्राइब रूल्स रहेंगे वो सब कुछ इस 132.14 के हिसाब से लिए जाएंगे। And to ensure custody, safe custody of the books of accounts, उसको हर जो चीज सही लगती है वो पूरी की पूरी करेगा। क्लियर है? 132 अभी बचा है, पूरा नहीं हुआ, पर हम लोगों को एक आइडिया आ गया रेड में क्या हुआ। कोई भी टाइम के अंदर हम घुस गए, हमको वहां जो वैल्यूएबल आर्टिकल्स मिली सब लेके चले गए। वहां पे हम लोगों को अगर कोई लगता है प्रॉपर्टी है जिसे अटैच कर देना चाहिए वरना ये बेच के भाग जाएगा, वहां भी हमने वो प्रॉपर्टी को अटैच कर दिया। पर ये प्रॉपर्टी हम लोग रेड कंप्लीट होने के 60 दिन के अंदर अटैच करेंगे और उसके बाद और 6 महीने के लिए अटैच कर सकते हैं, जिस दिन हमने ऑर्डर पास किया उस दिन से। हम जो भी कुछ लेके जाएंगे, सामने वाले को एक्सट्रैक्ट्स लेके जाना है, उसका जेरोक्स वगैरह वो लेके जा सकता है, पर अब उसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स चाहिए, वो बोलता है नहीं सर दीजिए, तो उसे वो दे सकते हैं हम लोग, प्रोवाइडेड वो argument, power of being heard वगैरह सब कुछ कैरी आउट किया जाएगा उसके रिक्वेजिशन से 30 डेज के अंदर अंदर। क्लियर है यहाँ तक क्या? हम जो भी कुछ लेके जाएंगे, सपोज कीजिए ये हमारे ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आता, किसी और के ज्यूरिसडिक्शन में आता है, तो ये सब कुछ हम सामने वाले को 60 दिन के अंदर अंदर ट्रांसफर कर देंगे। जो प्रॉपर्टीज मिली, जो डॉक्यूमेंट्स मिले, हमें लगता है अंडर वैल्यूड है, वैल्यूएशन ऑफिसर से वैल्यू करा देंगे, 60 दिन के अंदर अंदर वैल्यूएशन हो जाना चाहिए। 60 दिन के अंदर रिक्वेस्ट, उसके बाद 60 दिन के अंदर अंदर वैल्यूएशन। क्लियर है? तो ये सारी की सारी बातें आपको 132 ने बताई, ठीक है। 292 सीसी के अंदर में हम लोगों ने देखा, यहाँ जो भी डॉक्यूमेंट्स हम लेके जाएंगे will be presumed to be of the assessee, सब कुछ उसका है। सपोज कीजिए इनमें से कोई बुलियन, कोई एसेट किसी और असेसी का है एंड इट इज प्रूव्ड, वो उसी के ज्यूरिसडिक्शन में आता है जो भी आता है, एंड इट इज प्रूव्ड, यानी असेसिंग ऑफिसर बोलता है कि हाँ चलो ठीक है मैं चेक कर लूंगा और मैं आपको बता दूंगा। तो ऐसे में वो उन एसेट्स को नहीं लेके जाएगा, वो उनको बोलेगा आपको अपने पास रख के रखना पड़ेगा, but the maximum period for this is 60 days. 60 days वो चेक करेगा, वो रिप्लाई कर दिया तो ठीक, हम इमीडिएटली निकल देंगे, नहीं रिप्लाई करता है 60 दिन के अंदर अंदर हट जाएगा। जो एसेट्स वो अपने साथ नहीं ले जा सकता, पर उसे सीज करके रखना है, वहां डीम सीजर लगा देगा, रूम में एक सील लॉक करके वो सारा का सारा सामान रख देगा। क्लियर है? This is what basically 132 is all about. अब हमें 153 में assessment शुरू करना है। अब होगा क्या, 153A, 153A, अब होगा क्या, ये सेक्शन ओवरराइड कर देगा सारे सेक्शंस को, सारे सेक्शंस को। यानी हम आपको कोई 143, 43 2 का assessment का नोटिस नहीं देंगे कि 143 3 में assessment करना है, कोई 148 का नोटिस नहीं देंगे 147 में assessment करना है, कोई 156 से डिमांड वगैरह हम किसी चीज के बारे में बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, 156 के बारे में मैं बात नहीं करता आप लोगों से। Notwithstanding anything contained under 139, आपने जो रिटर्न फाइल किया होगा 139 उसको भूल जाइए।
147, 148 इनकम एस्केपिंग assessment, 149 उसका टाइम लिमिट के बारे में बात करता है, ठीक है। 151, 153, 153, 147 के assessment के टाइम लिमिट्स वगैरह के बारे में बात करता है। तो हम इनमें से कुछ नहीं मानते, हम इन सबको ओवरराइड कर रहे हैं। हम आपका पूरा assessment नोटिस भी 153 ए में देंगे, रिटर्न भी 153 ए में मांगेंगे, assessment भी 153 ए में करेंगे। 153 A prescribing procedures of assessment in case of search, notwithstanding anything, the procedure for completion of assessment of search initiated under 132 और books of accounts, other documents और assets requisition, ये जो रिक्विजिशन वाला पार्ट है ना और वाला, ये अभी पढ़ने के हैं, तो इसको जरा होल्ड पे रखिए, ठीक है। हम आपको सबसे पहले नोटिस देंगे, नोटिस में बोलेंगे रिटर्न फाइल कीजिए, रिटर्न फाइल कीजिए। कितने सालों का रिटर्न मांगेंगे हम? जिस साल हमने आपके यहाँ रेड मारी, स्टार्ट डेट, उससे पीछे जाएंगे, 30 जून 2019 आपके यहाँ रेड हुई, रेड कंप्लीट हुई 4 जुलाई 2019, ठीक है। हमने पढ़ा इसमें से प्लस 60 डेज वाला टाइम 132 ए बी डी, तीन केसेस में 60 डेज का टाइम असेसिंग ऑफिसर को मिलता है। मैं इसके बारे में फिलहाल आपसे बात नहीं कर रहा। वो बोलता है ये जो साल है ये कौन सा फाइनेंशियल ईयर है? ये फाइनेंशियल ईयर है 1920। स्टार्ट डेट देखिए, रेड जिस दिन स्टार्ट हुई। अब आपने मल्टीपल जगहों पे रेड मारी, 30 तारीख को एक जगह रेड मारी, 1 तारीख को दूसरी जगह रेड मारी, 3 तारीख को दूसरी जगह रेड मारी। सबसे पहली बार रेड आपने किस जगह मारी? सबसे पहला दिन 19-20, इसके पीछे के 6 फाइनेंशियल ईयर्स, 18-19, 17-18, 16-17, 15-16, 14-15, 13-14, ये 6 फाइनेंशियल ईयर्स का रिटर्न फाइल करके आइए। ये 6 फाइनेंशियल ईयर्स का रिटर्न फाइल करके आइए। इसके पीछे के और 4 साल ले लीजिए, 12-13, 11-12, 10-11, 9-10, ये 4 फाइनेंशियल ईयर्स के भी रिटर्न फाइल करके आना। अगर इनमें से कोई भी एक फाइनेंशियल ईयर या ये सारे फाइनेंशियल ईयर्स या एक से ज्यादा फाइनेंशियल ईयर्स, इन चार में से कोई भी 1, 2, 3 या 4 फाइनेंशियल ईयर्स में जो इनकम एस्केपिंग assessment है वो 50 लाख या 50 लाख से ज्यादा है। ये 50 लाख कैसे कैलकुलेट करेंगे वो भी बताएंगे। या तो कोई एक साल में या एग्रीगेट में 50 लाख या 50 लाख रुपए से ज्यादा है, अगर एस्केप्ड assessment है तो हम उनका भी assessment करेंगे। ये 6 सालों का तो हम कंपलसरी assessment करेंगे, मतलब करना ही है, भले इनमें से कोई एक साल हमको लगता है कि कुछ भी इनकम एस्केपिंग assessment नहीं है, उसका नील का assessment करेंगे, पर ये पूरे के पूरे 6 सालों का हम assessment करेंगे। ये तो करना है, असेसिंग ऑफिसर को ये 6 तो करना ही है, इसमें तो कोई उसके पास ऑप्शन ही नहीं है। बचे हुए चार, बचे हुए चार, जहां उसको लगता है जहां जहां पे इनकम एस्केपिंग assessment का टोटल 50 लाख रुपए से ऊपर हो रहा है, सिर्फ वो, वो साल, जैसे सिर्फ 12 13 11 12 लग रहा है, सिर्फ वो 2 साल उठाएगा, बाकी के 2 साल छोड़ देगा, ठीक है। यहां वाला ईयर्स एस्केपिंग assessment होगा, Years escaping assessment. Clear, समझ में आया? देखिए हम आपको बोलेंगे, नोटिस देंगे कि आप रिटर्न फाइल कीजिए, हम आपको बोलेंगे रिटर्न फाइल कीजिए। Shall issue notice to such person, will furnish return of income within such period as may be prescribed. Filing of return. Shall file return for 6 assessment years, 6 assessment years or and for relevant assessment year or years immediately preceding the assessment, uh, ये year or years वो 4 साल है, बचे हुए 4 साल। Immediately preceding, wording बहुत ध्यान से पढ़ना, confusing है। Assessment year immediately preceding the assessment year relevant to the previous year, relevant to the previous year in which search was conducted. जिस साल सर्च कंडक्ट हुआ था, जिस साल सर्च कंडक्ट हुआ था उसका जो assessment ईयर है, जिस साल सर्च कंडक्ट हुआ था उस साल का जो assessment ईयर है उसका इमीडिएटली प्रीसीडिंग 6 assessment ईयर्स, यानी वो यही 6 फाइनेंशियल ईयर्स की बात कर रहा है ना, लैंग्वेज थोड़ी सी अलग है, assessment के बेस पे लैंग्वेज है और कुछ नहीं। क्लियर है, समझ में आया यहाँ तक के? ठीक है। Expression relevant assessment year means an assessment year preceding the assessment year relevant to the previous year in which the search is conducted 6 years but not later than the assessment year from the end of the assessment year to which the previous search is conducted or requisition is made. उतना भी पीछे नहीं जाएंगे जहां पे आपका लास्ट सर्च हुआ था, ठीक है। अब लास्ट सर्च ही 4 साल पहले हुआ था, ठीक है। 10 assessment ईयर्स। चलिए सपोज कीजिए 30 मार्च 2019 को आपके यहाँ रेड पड़ी, 4 अप्रैल 2019 रेड कंप्लीट हो गई। ये है फाइनेंशियल ईयर 18-19, बराबर। यहां से मत देखो, यहां से देखोगे तो 19-20 हो जाएगा। मैं यहां से 6 फाइनेंशियल ईयर्स पीछे जाऊंगा, 17-18, 16-17, 15-16, 14-15, 13-14, 12-13। इसके अलावा और 4 फाइनेंशियल ईयर्स, 11-12, 10-11, 9-10, 8-9। मैं इतने फाइनेंशियल ईयर्स पीछे और जा सकता हूं। क्लियर है, समझ में आया आपको? 6 कंपलसरी। डेट्स अच्छे से समझ लीजिए, कंफ्यूज कहां पे किया जा सकता है आपको, मैं वो आपको पूरा का पूरा समझाने की कोशिश कर रहा हूं। क्लियर है यहां तक के? चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। ये 6 फाइनेंशियल ईयर्स तक के तो आप लोगों को पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा। बची हुई लैंग्वेज समझते हैं। Year up to which income can be assessed, the assessing officer shall assess, reassess total income of 6 assessment years and for relevant assessment year और years. मैं वो 50 लाख रुपए वाले की बात कर रहा हूं। पेंडिंग असेसमेंट्स की बात छोड़ दीजिए फिलहाल, मैं आपको 4 assessment ईयर्स की बात करता हूं पहले।
Notice to be issued only for the relevant assessment years to the previous year in which the search in case of notified class or cases. ये सिक्स्थ वाला पॉइंट भी होल्ड पे रखिए, ये मैं आपको बाद में समझाऊंगा। सिक्स्थ वाला पॉइंट बेसिकली इलेक्शंस के दौरान अगर कोई रेड पड़ती है, कैश वगैरह पकड़ में आती है, इलेक्शंस के पैसे बांट रही थी पार्टीज, उससे रिलेटेड है, उसके लिए, तो वो फिलहाल हम लोग बाद में देखेंगे। चलिए, conditions to be satisfied for issue of notice beyond 6 years. No notice for the relevant assessment or reassessment shall be issued by the assessing officer unless the assessing officer has in his possession books of accounts or other documents represented in the form of assets which have escaped assessment or are likely to amount to 50 lakhs or more, are likely to amount to rupees 50 lakhs or more for the relevant assessment year or in aggregate of assessment year or years. Income above has escaped assessment for such year or years. Cases देखते हैं आखिरी के 4 साल के लिए। सपोज कीजिए यहाँ पे इनकम एस्केप हुई 10 लाख, 20 लाख, 5 लाख, 30 लाख, टोटल हो रहा है 50, 65 लाख। हम चारों assessment ईयर्स खोल देंगे, 10 लाख, 10 लाख, 10 लाख, 10 लाख, 40 लाख हम नहीं खोलेंगे असेसमेंट्स। 10 लाख, 40 लाख, 5 लाख, नील, हम सिर्फ ये 3 साल की असेसमेंट्स खोलेंगे। 60 लाख, नील, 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 सिर्फ ये 1 साल की assessment खोलेंगे। नील, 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 50 लाख, सिर्फ ये assessment खोलेंगे। समझ में आया? तो जो रेलेवेंट है सिर्फ वो assessment खोला जाएगा। The assessing officer has in his possession books of accounts or other documents which reveal that income representing form of the assets is likely to amount to 50 lakh or more. 50 lakh be included in relevant assessment years. The income so referred as escaped assessment for year or years. या तो कोई एक साल है तो उसे वो साल या फिर years. Search under section 132 is initiated against the same. ये 50 लाख हम कैसे बनाएं, कैसे पता करें कि 50 लाख की इनकम है? इसमें उन्होंने बोला सिर्फ हम 4 चीजें देखेंगे, सिर्फ 4, ये ध्यान रखेंगे। इनकम एस्केपिंग assessment इन 4 सालों में सिर्फ 4 एसेट्स ऐसे हमको मिले जिसके कारण हमको लगता है इनकम एस्केपिंग assessment है। ये 4 एसेट्स क्या हो सकते हैं? लैंड और बिल्डिंग, लैंड और building, shares and securities, loans and advances, deposits with bank. Land and building, shares and securities, loans and advances, deposits with bank, जो हमें इन 4 साल में से कोई भी साल के मिल जाएंगे, तो सिर्फ ये हम मानेंगे इनकम एस्केपिंग assessment और कोई भी नहीं। हम सिर्फ 10 साल क्यों देख रहे हैं उसके पीछे नहीं। जनरली आप देखोगे जो लफड़े करते हैं ना उनके पास हर 10 साल में रेट पड़ती रहती है, हर 10 साल में, तो इसीलिए वो लोग अब इसके पीछे नहीं जाते, तो हो जाता है वो फिर आज रेट पड़ी, इसके 10 साल बाद रेट पड़ेगी, इसके 10 साल बाद, उनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स वो लोग वैसे ही पूरे के पूरे नॉर्मल कर लेते हैं, इसीलिए और कोई रीजन नहीं है। क्लियर है यहाँ तक के? इसलिए आप लोग वहां पे जो लैंग्वेज देखोगे ना, वो लैंग्वेज भी आप वैसे ही देखोगे, वहां पे लिखा हुआ है 10 assessment years from the end of the assessment year to which the previous year in which the search is conducted or requisition is made. 10 साल के पीछे में आप लोग नहीं जाओगे। ठीक है, क्लियर है यहां तक के?
मैंने आपको बताया year up to with the income is to be assessed. अब हम बात करते हैं about pending assessments to abate. आपके कुछ पहले के असेसमेंट्स पेंडिंग हैं, सोचने वाली बात है। आपके यहाँ रेट पड़ी फाइनेंशियल ईयर 1920, हमने आपके क्या-क्या कौन-कौन से असेसमेंट्स खोले, 18-19, 17-18, 16-17, 15-16, 14-15, 13-14। इसके अलावा और 4 साल 12-13, 11-12, 10-11, 9-10। सपोज कीजिए, अच्छा मैं ये भी ओपन करूँगा, पर ये मैं 143.3 में ओपन करूँगा, बाकी सारे के सारे मैं आपके 153 ए में ओपन करूँगा। क्लियर है यहाँ तक के? 1920 का कंपलसरी 143.3 assessment होगा। यहाँ पे सपोज कीजिए कि आपका 143.3 का assessment चल रहा था और वो पेंडिंग है, ये बोलता है कि ये अबेट हो जाएगा, ये अबेट हो जाएगा। यहाँ पे आपका 147 का assessment पेंडिंग है, ये अबेट हो जाएगा, मतलब coming to an end, coming to an end. अब एग्जैक्टली अबेट वर्ड यूज हुआ है, एंड यूज नहीं हुआ है, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा क्यों। ये दो केसेस में हम आपका अब assessment 153 ए में करेंगे, इन दोनों को आप भूल जाइए। अब एग्जाम्पल लिखते समय कुछ जगह छोड़िएगा क्योंकि एग्जाम्पल पूरा कंप्लीट नहीं रहेगा, हमें आगे और भी बहुत सारे पॉइंट डिस्कस करने रहेंगे। 16-17 आपका 143.3 का assessment कंप्लीट हो गया है, कोई अबेटमेंट नहीं लगेगा, पुराना वाला ऑर्डर, ऑर्डर एनल भी नहीं होगा, वैलिड रहेगा। यहाँ 147 कंप्लीट हो चुका है, कुछ नहीं होगा। इन दो केसेस में कोई अबेटमेंट की जरूरत ही नहीं है क्योंकि कंप्लीट हो चुका है। यहाँ मैटर सीआईटी अपील्स के पास पेंडिंग है, पेंडिंग है, समझ गए। यहाँ ऑर्डर आईटैट लेवल पे पेंडिंग है, हम सिर्फ अबेट कर सकते हैं अगर assessment रीअसेसमेंट चल रहा है। रिवीजन appeal वगैरह सब हम लोग ऐसे, अ, अबेट नहीं कर सकते। यहाँ सीआईटी अपील्स का ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है, यहाँ आईटैट का ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। असेसमेंट्स और रीअसेसमेंट, सिर्फ assessment reassessment relating to the assessment year falling within 6 assessment years and for the relevant assessment years pending on the date of initiation 132 as the case may be shall abate. In other words, they will cease to be applicable. हम सारे असेसमेंट्स अब 153 ए के अंदर में इसके करेंगे, ठीक है। चलिए Notice to be issued only in case of assessment year relevant to the previous year in which the search is notified for class. ये मैं आपको बता दूं। अब देखिए इलेक्शन के टाइम की बात करते हैं। इलेक्शन के टाइम पॉलिटिकल पार्टीज पैसे बांटती है, दारू खरीदेंगे, खाना खिलाएंगे, चीजें देंगे, कैश देंगे, सब चीजें करते हैं वोट बैंक के लिए। अब ये कैश कैसे बंटती है? बड़े लेवल से नीचे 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 आती है, और जैसे झोपड़ी के एरियाज हो गए या कोई और एरियाज हो गया, कोई खाने पीने वाला है जहाँ पे सब कुछ देना है, खाना रखवाना है, तो किसी एक बंदे के पास ये पूरी की पूरी कैश रखवा देंगे और उसको बोलेंगे तू बांट। यानी बांटने के लिए मल्टीपल लोगों के पास में ये कैश जाती है कि तुम लोगों को ये कैश बांटनी है। ये लोग ये कैश को बांटते हैं। अब सपोज करो इस बंदे के यहाँ रेड पड़ गई, न्यूज आई कि ये बंदे के पास इतनी इतनी कैश मिलने वाली है, रेड पार्टी ने रेड मार दिया और रेड में पैसे मिल गए। वो इंसान वैसे ही बहुत गरीब है, कुछ भी नहीं है, बस उसके पास ये पैसे मिले क्योंकि वो सब जगह पे बांटता रहता है। उस बंदे का कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। क्लियर है? आपने उसको नोटिस दिया, पहले 132 रेड मार दी, फिर 153 में आप उसके छह साल के assessment खोल दोगे, मतलब क्या फायदा? असेसिंग ऑफिसर को भी पता है कुछ नहीं मिलने वाला, फालतू की मेहनत, फालतू का टाइम वेस्ट। तो इसलिए सेक्शन के अंदर में ये पॉइंट लाया गया कि notice to a notified class of person. Central government is empowered to notify class और क्लास or cases in which assessing officer shall not be required to issue notice for intimation to open for 6 assessment years. वो बोलेगा 6 assessment years के मत ओपन कीजिए, सिर्फ कुछ ही assessment years के लिए ओपन कीजिए। Immediately preceding the assessment year relevant to the previous year in which the requisition is made and for the relevant assessment year or years. The assessment proceeding of class of person notified shall be relevant to the previous year in which it was conducted and requisition made, except in cases where assessment or reassessment in respect of 6 assessment years has been abated. ये वाला पॉइंट उन्होंने क्यों डाला? उन्होंने बोला आप इनके 6 साल के ओपन मत कीजिए, पर इन्होंने एक बात क्लैरिफाई की, सपोज कीजिए कि वो जो बंदा है इसके पहले कोई ना कोई assessment चल रहा था, इसका मतलब ये कोई गरीब इंसान नहीं है, इसके 6 साल के assessment ओपन करने पड़ेंगे आपको। तो एक एक्सेप्शन डाल दिया इस रूल में कि अगर उस बंदे के कोई assessment पेंडिंग थे पहले के, तब तो आपको पूरे 6 साल के नोटिस देने पड़ेंगे। अगर कोई पेंडिंग नहीं है, कुछ नहीं है, तो फिर assessment पूरा का पूरा होगा। ठीक है। Where search or requisition is made, a person is found in possession of money, bullion वगैरह, conducted at the requisition in a territorial area of the assembly of parliamentary constituency in respect of which has been notified under section 30 read with 56 of Representation of People's Act, election वगैरह की बात कर रहा है, और where the asset is seized in connected to the manner of ongoing elections for parliamentary constituency. ये और गोइंग ऑन का मतलब ये है कि कोई और स्टेट में पकड़े गए, जहां इलेक्शन हो रहे थे वहां नहीं, कोई और स्टेट में, पर वो उस स्टेट के लिए ही थे, वो क्या उसी स्टेट के इलेक्शन से रिलेटेड थी, ऐसा भी हो सकता है। क्लियर है?
चलिए, तो यहाँ पे असेसमेंट्स ओपन करने की जरूरत नहीं रहेगी। आगे बढ़ते हैं। Revival of abated proceedings, revival of abated proceedings, वो आपको बोल रहा है प्रोसीडिंग्स वापस जो हमने अबेट किया ना उसे वापस रिवाइव कर देंगे। मतलब पहले आप 143 3 147 में अबेट कर दोगे, 153 ए में assessment कर दोगे, 153 ए में assessment के बाद वापस से इनको अब, अ, रिवाइव कर दोगे, ऐसा बोल रहे हो। ये पॉइंट के ऊपर मैं आता हूं, रुक जाइए। पहले इस पॉइंट के, इस पॉइंट के आगे के कुछ मतलब समझ लीजिए। रिटर्न फाइल में 30 लाख की इनकम दिखाई थी, 143 3 या 147 एज द केस में भी 10 लाख रुपए ऐड करने की बात हो रही थी। हम 153 ए में और 10 लाख रुपए ऐड करने की बात कर रहे हैं। पुराना वाला अबेट हो जाएगा, ठीक है, 143 3 अबेट कर देंगे और 153 ए में हम इनकम कितनी असेस कर देंगे, 50 लाख, समझ गए। रिटर्न फाइल की थी 20 लाख की, 147 में 20 लाख रुपए ऐड करने की बात कर रहे हैं, अबेटमेंट में 153 ए में 30 लाख ऐड करने की बात कर रहे हैं। पुराना वाला अबेट हो जाएगा, 20 20 40 और ये 70 लाख रुपए की इनकम हम आपकी असेस कर देंगे। रिटर्न में 10 लाख की इनकम दिखाई थी, 143 3 में assessment कर चुके हैं हम, 10 लाख की इनकम ऐड कर चुके हैं, हमें और 20 लाख रुपए की इनकम मिली, 40 लाख रुपए का हम आपका assessment कर देंगे। कोई अबेटमेंट नहीं, कुछ नहीं। 10 लाख का रिटर्न फाइल किया था, 20 लाख रुपए की इनकम 147 में ऐड की गई थी, हमें लगता है 10 लाख रुपए और ऐड हो जाना चाहिए, 40 लाख रुपए का हम आपका assessment कर देंगे। 10 लाख का रिटर्न फाइल किया था, 5 लाख रुपए हमने 143 3 या 157 के अंदर में ऐड किया था, and the matter is pending under SITA appeals, matter is pending under SITA appeals. हम आपकी और 10 लाख की इनकम ऐड करना चाहते हैं, हम आपकी और 10 लाख रुपए की इनकम ऐड करना चाहते हैं। यहां तक लिख लीजिए वीडियो पॉज करके। फाइनेंशियल ईयर 14-15 हमको कंटिन्यू करना पड़ेगा। केस 1 अबेट तो कर नहीं सकते। Order of CIT appeals received before completion of assessment under section 153A। हमारा assessment कंप्लीट होने के पहले हमें सीआईटी अपील्स का ऑर्डर आ जाता है, वो या तो फेवर में रहेगा या अगेंस्ट में रहेगा, ठीक है। Add 5 lakhs डिलीट 5 लैक्स। वो या तो बोलेगा 5 लाख रुपए ऐड कर दो, या फिर वो बोल देगा डिलीट कर दो 5 लाख रुपए। क्लियर है यहाँ तक क्या? अगर वो बोल देता है ऐड 5 लैक्स, मैं 153 ए में assessment कितने का करूंगा? सिंपल कहानी है, दस, 10 मैंने ढूंढे, 5 वो ऐड करने बोल रहा है 25 लाख, वो बोल देता है डिलीट करो, सिंपल कहानी है, मैं 20 लाख रुपए का assessment कर लूंगा। ऐसा थोड़ी कि मैंने जो 10 लाख ढूंढे उसे भी छोड़ दूंगा, उसे थोड़ी छोड़ूंगा, उसके अगेंस्ट आप बाद में appeal में जाइए वापस से। मुद्दा समझे, वीडियो पॉज कीजिए, लिखिए। Case 2, order CIT appeals received after completion of assessment under section 153A। बाद में आया उनका ऑर्डर। ये ऑर्डर में दो चीजें हुई होगी, उन्होंने बोला होगा ऐड कर दीजिए 5 लाख, डिलीट कर दीजिए 5 लाख। ये बात ध्यान रखिए अब कि मैं 153 ए में जो assessment करूंगा ना, I will deem कि सीटा आईटैट जो भी है वो मेरे फेवर में बोलने वाले हैं, I will deem कि वो लोग मेरे फेवर में बोलने वाले हैं। क्लियर है, मुद्दा समझ में आया? तो ऐसे में कुछ भी हो, मैं यहां पे assessment 25 लाख के हिसाब से ही करूंगा, 25 लाख के हिसाब से ही करूंगा 153 में। तो अगर उसने बोला हाँ ठीक है ऐड करना 5 लाख सही है, नो न्यू चेंज रिक्वायर्ड, कोई चेंज वगैरह रिक्वायर्ड नहीं है। पर सपोज करो उसने बोल दिया 5 लाख रुपए डिलीट करना है, 5 लाख रुपए डिलीट कर दो, क्या मुझे एक नया ऑर्डर पास करने की जरूरत है? वो 3 महीने वाला हम लोगों ने क्लॉज देखा था सेक्शन 153, अ, टाइमलाइंस वगैरह के अंदर में कि अगर सामने वाले ने हमने कोई तो एक ऑर्डर दिया है 147, बाद में सीटा आईटैट किसी ने उस ऑर्डर के अगेंस्ट में बोल दिया तो आपको फ्रेश ऑर्डर देना पड़ता है within 3 months from the date the order is received, last, uh, last date of the month from which the order is received, correct, हमने पढ़ा। क्या मुझे वो करना है? नहीं। यहां वो बोलेगा कि आप 154 में रेक्टिफाई कीजिए because the mistake is apparent from record, आपने ऑर्डर ही गलत पास किया है, 154 पास करना पड़ेगा, मिस्टेक अपेरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड, और 20 लाख रुपीस की इनकम टैक्सेबल हो जाएगी। क्लियर है यहां तक है? ये वाला एग्जांपल लिख के रखिए। तो अब ये चाहे सीटा हो, चाहे वो आईटैट हो, या जो भी हो, जो भी लेवल के ऊपर में पेंडिंग है, यानी आगे वाले केस में भी सेम कहानी बनेगी, इसी तरीके से ऑर्डर्स पास होंगे। समझ में आया क्या मैं आप लोगों को क्या बोल रहा हूं यहां तक क्या? अब ये वाली पार्ट मैंने आप लोगों को क्यों समझाया, क्योंकि यहां पे रिवाइवल ऑफ अबेटेड प्रोसीडिंग की बात की गई है, जहां पे आपका 153 ए का assessment ही अगर इनवैलिड डिक्लेयर हो गया तो क्या होगा।
153 assessment हुआ, असेसी appeal में गया, सीआईटी अपील्स ने बोला तुम्हारा 153 का assessment ही इनवैलिड है, डिलीट करो, डिलीट करो, उसने ऐसा बोल दिया। तो फिर क्या होगा? If the proceedings under section 153A or any assessment reassessment under 153A1 has been annulled in any appeal or legal proceeding, the abated assessment or reassessment relating to the assessment shall stand revived. ये पॉइंट डालना जरूरी था, अगर ये नहीं डालते तो क्या दिक्कत होती? ये दोनों आपने अबेट कर दिए, अब इनको वापस स्टार्ट कैसे करेंगे? इन दोनों को वापस स्टार्ट करना जरूरी था, इसीलिए यहाँ पे ये पॉइंट डाला गया कि अगर 153 ए का हमारा जो assessment है वो क्लोज हो जाता है तो ये दोनों वापस से रिवाइव हो जाएँगे और इसके अंदर में आप लोगों का वापस से assessment शुरू हो जाएगा। हम इसके टाइमलाइन की बात करेंगे, रुक जाइए, समझ लीजिए। इनकम टैक्स अथॉरिटी आईटैट में गया, जीत गया, 153 ए विल स्टैंड, ये दोनों वापस से अबेट हो गए। असेसी हाई कोर्ट में गया, जीत गया, वापस से 153 ए एनल हो जाएगा, ये दोनों के दोनों आपके वापस से रिवाइव हो जाएँगे। ये पूरी की पूरी बातें यहाँ पे क्लैरिफाई की गई है। क्लियर है? Applicability of, uh, the effect from the date of receipt of order that such annulment, if the order of annulment is set aside, such revival will cease to have effect. Revival will again cease. Clear है? 153 में 8 नंबर का एक पॉइंट था जो हमारा रह गया था। Order of assessment, reassessment relating to assessment year stands revived under 153A2. तो ये कब तक के हमें कंप्लीट करना है timeline? 1 year from the end of the month of such revival और within a period specified in section 153 or section 153B1, whichever is later, 1 year from the end of the month of such revival, from the end of the month of such revival, ठीक है, और within a period specified under 153 or 153B1, whichever is later. हम इसी एग्जांपल पे चलते हैं। 143.3 का जो assessment है 1819 का, फाइनेंशियल ईयर 1819, assessment ईयर 1920, ये कंप्लीट होना था 31 मार्च 2021 तक, ठीक है। 1920 आपके यहाँ पे रेट पड़ी, मैंने आपको बोला। सपोज कीजिए 1920, मैं पीछे वाली डेट ले लेता हूँ, ये वाली 30 जून, 4 जुलाई, आ, 8 जुलाई का डेट ले लेते हैं। 8 जुलाई को आपको नोटिस आया, 153 ए रिटर्न फाइल कीजिए, पुराने पेंडिंग्स पूरे के पूरे अपडेट हो गए। ये डेट के बाद में आपका assessment कब तक के हो जाना चाहिए उसका भी टाइमलाइन रहेगा, ठीक है। वो सब हम लोगों को अभी आगे पढ़ना है टाइमलाइंस वगैरह। तो एक काम करते हैं, ये टाइमलाइंस हम लोग बाद में ही डिस्कस कर लेते हैं, पहले हम लोग सारी की सारी टाइमलाइंस कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद में मैं इसके ऊपर वापस आ जाऊंगा। इसे होल्ड पे रख देते हैं, ठीक है। मुझे बस आपको एक जो मेन पॉइंट समझाना था रिवाइवल वाला, वो वाला पॉइंट मैंने आपको समझा दिया यहाँ पे, ठीक है। इसमें हमारा टाइमलाइन बचा है, अभी सिर्फ टाइमलाइन बचा है बस, हाँ वो रिवाइव हो जाएंगे, ये बात क्लियर है। इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह सब कुछ आपको एप्लीकेबल रहेगा। ए बी सी के अंदर में प्रोवाइड अदरवाइज जहां कॉन्फ्लिक्ट है वहां पे हम लोग, अ, ए बी सी की बात सुनेंगे, बाकी सारे के सारे इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह बाकी इनसे टैक्स रेट जो एप्लीकेबल रहेगा वो वही टैक्स रेट्स एप्लीकेबल रहेंगे जो उन रेस्पेक्टिव फाइनेंशियल ईयर्स के हैं। क्लियर? चलिए टाइमलाइन 153 बी, आपको कब तक के assessment कंप्लीट करना है। यहां भी कहानी वही 12 मंथ्स है, 12 months from the end of the financial year in which the search was completed, in which the search was completed. Assessment year relevant to the previous year in which the search under one forty third, 132 requisition of books वाली बात अभी जाने दीजिए। And for each of the 6 assessment years for the relevant assessment year or years immediately preceding the assessment year, 6 plus वो 4 साल, और immediately preceding the year of assessment year relevant to the previous year in which the search was conducted, search was conducted 12 months from the end of the financial year in which the last of the authorizations, last of the authorizations, completions की बात हो रही है, for search under 132 और requisition was executed, executed last date जब तक हो गया था उससे 12 महीने। हम्म, यहां आ जाते हैं, हमने दो एग्जांपल्स देखे थे। ये है हमारा डेट ऑफ कंप्लीशन, ये है फाइनेंशियल ईयर 1920, इसका assessment ईयर हो गया 2021, does not matter, does not matter, मैंने assessment ईयर के बाद 12 महीने नहीं बोले, वर्डिंग ध्यान से पढ़िए। 12 months, 12 months from the end of the financial year in which, financial year in which 31st March 2021। Student गड़बड़ करता है, assessment ईयर से 12 महीने ले लेता है, assessment ईयर से 12 महीने नहीं, फाइनेंशियल ईयर जिस समय रेट पड़ी 1920 से 12 महीने, 31 मार्च 2021 तक के आपके assessment खत्म कीजिए। कितने? 11 साल, 11 साल, कौन से 11 साल? ये 10 साल तो मैंने आपको बताया, मैंने आपको कहा था इसके अलावा फाइनेंशियल ईयर 1920 का भी आपका assessment 143.3 में होगा, इसे भी ये डेट तक खत्म करना है। यहाँ कॉन्फ्लिक्ट है, 1920 फाइनेंशियल ईयर का assessment ईयर 2021 है, 143.3 का टाइमलाइन याद कीजिए, रिकॉल कीजिए 143.3 का टाइमलाइन। वहाँ आपको बोला गया है कि ये assessment आपको 31 मार्च 2022 तक के खत्म करना है। 31 मार्च 2022, 153 ए उसको भी ओवरराइड करता है। 153 आपको बोलता है नहीं ये वाला assessment भी 31 मार्च 2021 तक के खत्म करना पड़ेगा। 11 साल, जिस साल रेट पड़ी उसके पहले के 6 साल, वो 6 साल के पहले के 4 साल, अगर उनकी इनकम 50 लाख या 50 लाख के ऊपर है, ये पूरे 11 सालों के assessment मुझे 31 मार्च 2021 तक खत्म करना पड़ेगा। समझ में आया क्या? <clears throat> अगला एग्जाम्पल, रेड कंप्लीट होने का फाइनेंशियल ईयर है 1920, 31 मार्च 2021 तक के आपको assessment खत्म करना है। रेड पड़ने वाला साल है 18-19। स्टूडेंट यहाँ गड़बड़ करता है, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है, 18-19 दे देगा वो आपको कि रेड पड़ी पर 19-20 में रेड कंप्लीट हुई, आपने गलती से लिख दिया 31 मार्च 2020, खत्म कहानी वहाँ पे पूरी पूरी, 31 मार्च 2021 होगा। इसमें 143 का भी और दोनों का टाइमलाइन हमारा सेम चलेगा। क्लियर है यहाँ तक? चलो, तो अब मैं आपको एग्जाम्पल समझा रहा था, मैं आपको एग्जाम्पल समझा रहा था कि आपको नोटिस मिला है 3 अगस्त को कि 153 ए में आपका assessment हमको करना है, 3 अगस्त 2019। ये मुझे कब तक के खत्म करना है? रेड वाला फाइनेंशियल ईयर है 1920, तो मुझे 31 मार्च 2021 तक के खत्म करना है। मैंने खत्म कर दिया, 4 4 2021। appeal में गए, 5 जुलाई 2021, ये ऑर्डर एनल हो गया, 153 ए एनल हो गया। उन्होंने बोला आपका 153 ए का रेड ही इनवैलिड है। समझ में आया? आपका 153 ए का रेड ही इनवैलिड है। मैं आपको समझा रहा था रिवाइवल ऑफ अबेटेड प्रोसीडिंग्स। क्या बोला उन्होंने यहाँ पे? यहाँ पे उन्होंने आपको टाइमलाइन दिया 1 year from the end of the month of such revival. Revival जब हुआ वो मंथ से 1 मंथ और within a period specified under 153, और ये जो अभी हम लोगों ने पढ़ा ये 153 वाला पॉइंट था, या फिर 153 B one whichever is later, या फिर 153 B one whichever is later, तीन डेट्स है आपके सामने। रिवाइवल वाला जो मंथ है, रिवाइवल वाला मंथ 5 जुलाई 2021 को एनल हो गया, मतलब आप यही समझ लीजिए कि जुलाई महीना हो गया, जुलाई 2021, जुलाई खत्म, अगस्त। आपके पास तीन डेट्स है। ऑप्शन 1, हम बात कर रहे हैं पहले तो फाइनेंशियल ईयर 18-19 की, फाइनेंशियल ईयर 18-19 143 3 का assessment हम लोगों को खत्म करना था। यहाँ पे आपको टाइम दिया गया है 31 जुलाई 2022 तक का। ऑप्शन 2 153 का दिया हुआ टाइमलाइन, 18 19, 19 20, 31 मार्च 2021। ऑप्शन 3 बी वन, अभी हम जो टाइम पढ़ रहे हैं वही तो बी वन का टाइमलाइन है। अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं 153 बी, उसके अंदर 1 यही वाला तो टाइमलाइन पढ़ रहे हैं। 12 months from the end of the financial year in which last of the authorizations for the search of 132 or requisition under section 132A is executed. ठीक है, 153 B1 का जो टाइमलाइन है वो है 12 months from the date the requisition is executed. ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को टाइम के अंदर में दिया गया है और section one fifty one year from the end of the month in which such revival, such revival is provided, तो वहाँ से 1 ईयर हमने गिन लिया, या फिर 153 का टाइम या फिर 153 बी वन का टाइम। सिंपल कहानी है। इन तीसरी वाली कहानी का तो डेट वैसे भी 31 मार्च 2021 ही बन रहा था, तो मुझे यही वाला डेट मिलना चाहिए, बाकी के दो डेट्स का कोई रेलेवेंस ही नहीं बनता। हमसे भी एक डेट याद रखे तो भी सफिशिएंट है। क्लियर है? वीडियो पॉज कीजिए, लिख लीजिए, विच एवर इज लेटर। अब आपका ऑर्डर इससे भी पहले पास हुआ होता तो फिर बात अलग होती, पॉसिबल ही नहीं है, हो ही नहीं सकता। ठीक है, एक और केस देखते हैं। 147 आपका पेंडिंग है, ये भी 12 मंथ्स के अंदर अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए था। ठीक है, अब ये आपको नोटिस कब मिला के बारे में मैंने आपको कुछ भी डेटा नहीं दिया है। सपोज करो कि ये वाला नोटिस भी हम लोगों को अभी मिला था 19-20 में। ठीक है, 4 अप्रैल 2019 147 का नोटिस मिला फॉर फाइनेंशियल ईयर 17-18। ठीक है, ये आपने 4 अप्रैल 2019 को आपने नोटिस दिया है। आपको आ, ये जब भी हम लोग 148 के अंदर में रिटर्न वगैरह मांगते हैं उसके बाद के 12 महीने मिलते हैं आपको। ठीक है, ध्यान में होगा अगर आपको, आप लोगों को यहाँ पे टाइमलाइन क्या दिया गया है 147 के अंदर में, 12 months, 12 months from the end of the financial year in which the notice is served, 12 months from the end of the financial year in which the notice is served, यानी हमें assessment कंप्लीट करना है 19-20 हो गया 31 मार्च 2021, 31 मार्च 2021। क्लियर है? ऑप्शन 1 ये डेट तक खत्म कर दो। ऑप्शन 2 31 मार्च 2021 140, 153 बी वन के टाइमलाइन के हिसाब से जितना जो लास्ट डेट बनती है सेम बन रही है दोनों की दोनों। लास्ट वाली डेट वापस आपकी यही बनेगी 31 जुलाई 2022, 31 जुलाई 2022। क्लियर है यहाँ तक के समझ में आया? तो ये डेट तक के हम लोगों को खत्म करना है, कुछ भी करो, it is 1 year from the end of the month in which the revival notice is received. चलिए तो मुझे आपको जितने रेलेवेंट फैक्टर्स यहाँ तक के बताने थे वो मैंने आपको बता दिए। चलिए बाकी के जो दो हैं अठारह इक्कीस महीने वो सारे के सारे आप छोड़ दीजिए। If reference is made to 92 CA transfer pricing officer को अगर आपने टाइम दिया है 12 मंथ्स और ऐड कर दीजिए। सेम स्टोरी एज देयर, वहां पे भी 12 महीने ऐड करने की बात की गई थी। फर्स्ट प्रोविजो, अब चलिए ठीक है, फर्स्ट प्रोविजो अभी जाने दीजिए। आई होप यहां तक कि आप लोगों को पूरा का पूरा कहानी समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो हम लोग अभी वापस से 132 सेक्शन को कंप्लीट करते हैं।